मेरी होप ये है कि इस podcast के थ्रू कोई एम्बिशियस फैशन एंटरप्रेन्योर बहुत कुछ सीखे।
मेरी लाइफ का सबसे बड़ा
400 करोड़ के बिजनेस एम्पायर के मालिक अनंत तांतेड ने बिना किसी मार्केटिंग और सेलिब्रिटी एंडोर्समेंट के the Indian garage company को इंडिया में एक लीडिंग मेंस फैशन ब्रांड बनाया है।
विराट कोहली का रॉन्ग और ऋतिक रोशन का hrx, इन दो ब्रांड्स ने सही क्या किया है? आजकल स्ट्रीट स्टाइल की बहुत बड़ी एक वेव चल रही है, बहुतों को स्ट्रीट स्टाइल ब्रांड स्टार्ट करने। करेक्ट गेम प्लान?
रोज फैशन चेंज हो रहा है। Gen Z consumer thinks very differently. Holiday पे जा रहा हूँ गोवा में तो वो वार्डरोब मेरी अलग बनेगी। आगे जो मैं देख रहा हूँ तो वापस से फोरकास्ट सुपर स्किनी का आ रहा है।
ओह गॉड, <laughs> टाइट कपड़े।
<laughs> अगर हाँ,
जब मैं भी कॉलेज में था, बहुत सारे लोगों को टी शर्ट ब्रांड स्टार्ट करने थे।
बच्चों को एडवाइस ये है या जो भी young guys who want to get into say fashion would be, नहीं तो लंका लग जाएगी।
मशहूर एथलीट है माइकल जॉर्डन, उन्होंने एयर जॉर्डन्स क्रिएट किए, वो बिलियनर बने लाइफ में। तो सेलिब्रिटीज की दुनिया में हर कोई डी टू सी ब्रांड्स खोलने की कोशिश कर रहा है।
खाली फेस लगा देने से, ब्रांड बनाने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाला है।
क्या एक टॉप एक्टर कन्विंस कर पाएगा कंज्यूमर को कि यार मेरी ये शर्ट खरीदो?
इंडियन कंज्यूमर मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया का सबसे होशियार कंज्यूमर है। He doesn't get carried away.
हमारे देश में मोस्टली क्लोथिंग ब्रांड्स मरते कैसे हैं?
गैप पता लगाओ। गैप ऐसे नहीं डिफाइन होती है कि मैंने क्या देखा कि मुझे एक ब्लैक डेनिम नहीं मिली, वो गैप नहीं हो सकती। गैप डिफाइन होती है कंज्यूमर ने क्या ढूंढा।
क्लोथिंग लाइन की सक्सेस में ये क्रिएटिव एंगल बहुत जरूरी है।
रिफ्लेक्स है वो। जैसे एयरपोर्ट जाते हो, मैं फिट देख रहा हूँ, कितनी विमेन स्लिम फिट डेनिम पहन रही है, कितनी लूज फिट डेनिम पहन रही है।
एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, इसकी कॉस्ट प्राइस क्या है?
मैं आपको कॉस्ट बताऊंगा तो शायद पहनना छोड़ दोगे। <laughs>
<laughs> अगर किसी ने भारत में एक क्लोथिंग लाइन आज स्टार्ट करी 2024 में और बहुत स्मार्ट गेम खेली, क्या वो इंसान भी one of the richest in the world बन सकता है? दोस्तों, हमारे देश में इतने सारे एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, इतने सारे लोग हैं जो क्लोथिंग की दुनिया में, फैशन की दुनिया में बिजनेसेस खोलना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों को इस इंडस्ट्री के बारे में जानकारी नहीं है, फिर भी एक सपना होता है दिल में। जब आप ज़ारा के बाहर चलते हो ना, जब आप जैक एंड जोन्स के बाहर चलते हो, आपको लगता है कि यार मैं भी एक दिन शायद ऐसा ही बड़ा बिजनेस खोल सकता हूँ। बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स को इवेंचुअली अपैरल बिजनेस ही स्टार्ट करना है। मैं मानता हूं कि आज के podcast देखने के बाद इस podcast के व्यूअरशिप में से ही 100 फ्यूचर बिलियनर्स बनेंगे भारत में। ये है इंडियन अपैरल स्पेस की बिजनेस अपॉर्चुनिटी। बहुत ज्यादा ग्रोथ पा सकते हो आप अगर आपने इस इंडस्ट्री के बारे में सीखा और इस इंडस्ट्री के अंदर ही एक बिजनेस बनाया तो। पर एग्जीक्यूशन से पहले ना प्लानिंग करनी चाहिए, पढ़ाई करनी चाहिए। आज आप सीखोगे इसी इंडस्ट्री के एक दिग्गज से, Anant Tanted, the Indian garage co के फाउंडर ने सालों पहले इस इंडस्ट्री में एंटर करा, इस इंडस्ट्री के सीक्रेट्स जाने और एक सक्सेसफुल प्रॉफिटेबल ब्रांड ग्रेजुअली एकदम स्लोली बिल्ड किया।
आज इनके रेवेन्यूज, इनके प्रॉफिट्स देखकर लोग चौंक जाते हैं। पर यहाँ तक पहुँचने के लिए इन्होंने बहुत पढ़ाई करी है। इनके 20 सालों की पढ़ाई को हमने एक दो घंटे के podcast में क्रंच डाउन करा है। अगर आपको खुद का एक क्लोथिंग बिजनेस स्टार्ट करना है अब 10 साल बाद, 20 साल बाद, फिर भी आप यही podcast सुनोगे। This is Anant Tanted भाई of the Indian Garage Co on TRS। Bharat में दो चीज़ों की बहुत ज़्यादा हाइप है एट दिस पॉइंट। एक चीज़ है practical student and post college entrepreneurship. हर किसी को बिजनेस स्टार्ट करना है, अ, हर किसी को फाड़ना है लाइफ में शार्क टैंक इंडिया की वजह से। और दूसरी चीज़ की हाइप है सेलिब्रिटीज़ की दुनिया में। सेलिब्रिटीज़ की लाइफ में एक सच्चाई है कि एक पॉइंट तक ना आपकी अर्निंग बहुत हाई चले जाती है और फिर उस पॉइंट के बाद आपकी अर्निंग्स प्लेटो करने लगती है, यानी कि हाई ग्रोथ नहीं मिलती।
हम्म।
ये क्रिकेट का भी सच है, फिल्मों का भी सच है, यूट्यूबर्स का भी सच है। तो सेलिब्रिटीज़ की दुनिया में हर कोई डी टू सी ब्रांड्स खोलने की कोशिश कर रहा है। पैरेलली स्टूडेंट्स और कॉलेज एंटरप्रेन्योर्स की दुनिया भी इसी टॉपिक के बारे में बात कर रही है, पर बहुत कम लोगों को डी टू सी की समझ है। इसलिए अनंत भाई, आज आप हमें डी टू सी के बारे में समझाओगे।
तो हमने चालू किया बेचना 2010 में, अ, 2010 ग्यारह, ग्यारह में समझ लो आप मोटा मोटा, और उसी समय, अ, इंडिया में चालू हो रहा था ई कॉमर्स पे, you know that trend of buying on e commerce. Deal sites थी पहले काफ़ी, यू नो, अ, 4 घंटे की डील, 6 घंटे की डील, कूपन खरीद लो, उसके बाद में डील खरीद लो, ये कर लो, वो कर लो।
वो फ्लिपकार्ट और स्नैपडील का फेज था।
बहुत बाद में आए आई थिंक, अ, अ, उससे पहले, अ, fashion in you, 99 labels, you know, home shop 18, Naaptol, ऐसे कई सारे अलग-अलग, अ, यू नो, अ, वर्टिकल्स थे और उन्हीं को हम आइडियली डी टू सी बोलते थे क्योंकि, अ, यू नो, और ई कॉमर्स मार्केट प्लेसेस, उसका रीज़न ये था कि बेसिकली डी टू सी का मतलब क्या है?
ओके।
डी टू सी का मतलब है कि डायरेक्ट टू कंज्यूमर, आप अपनी मैन्युफैक्चरिंग और आपका जो प्रोडक्ट है उसकी जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सब कुछ आप संभाल रहे हो, प्रोडक्ट का डिज़ाइन आप संभाल रहे हो, प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग आप संभाल रहे हो, प्रोडक्ट का सप्लाई चेन आप संभाल रहे हो, बना भी आप रहे हो, बेच भी आप रहे हो। तो फैशन में एक पहले होता था मैन्युफैक्चरर, या तो वो मैन्युफैक्चरर प्योर ब्रीड मैन्युफैक्चरर है, वो किसी और के लिए माल बना रहा है, या वो मैन्युफैक्चरर अपना खुद के ब्रांड लेबल में माल बना रहा है। फिर वो जाता था होलसेलर के पास में कि भाई ये मेरा माल है, अभी तू इसको डिस्ट्रीब्यूट कर, and the outlets were retail. फिर so called D to C commerce market places आए।
इन्होंने बोला भाई हमने प्लेटफॉर्म बना दिया, अब तुम अपना माल लिस्ट करो और बेचो।
हम्म।
तो इसमें क्या हुआ कि आपका जो ब्रांड है वो आपने लिस्ट किया और लिस्ट करके अब कंज्यूमर डायरेक्टली देख पा रहा है, उसको देख पा रहा है और डायरेक्टली खरीद पा रहा है, right.
जी।
So there is where this entire term was coined. अभी उसके बहुत सारे मीनिंग हो गए। अभी आदमी ने अपनी Website खोल दी तो बोलता है मैं डी टू सी कर रहा हूँ। आदमी ने वाइट लेबलिंग कर लिया। So white labelling is basically आप किसी और के पास में गए, आपका माल बनवा लिया, उसके ऊपर आपका लेबल लगा दिया और फिर आपने उसको ई कॉमर्स के थ्रू बेच दिया, उसको भी डी टू सी बोल दिया। डी टू सी का ओरिजिनल मतलब ये था कि आप मैन्युफैक्चरर हो, आप आपका प्रोडक्ट डायरेक्ट कंज्यूमर को बेच रहे हो। था जो हमने बेसिकली 2011 में क्रिएट किया कि you know we were pure breed manufacturers, हमने हमारा ब्रांड स्टार्ट किया, आ, हमने रिटेल में भी बेचा और हमने मार्केट प्लेसेस के साथ में भी बेचना चालू किया 2010-11 में, जब ये सारी डील साइट्स थी। And then you know later came all of the other market places and you know what we see today is a very matured, बहुत मैच्योर्ड ई कॉमर्स और डी टू सी प्ले हब हम देख रहे हैं, राइट। और उसके काफ़ी सारे मीनिंग और आइटरेशन भी निकल गए अभी।
आपको आपकी जर्नी के बारे में डेफिनेटली पूछना है कि ये सप्लाई चेन कैसे बनाई, काफ़ी हद तक आपने एक बूटस्ट्रैप बिजनेस भी रन किया था, करेक्ट?
हम्म करेक्ट
uh, पर उससे पहले मैं थोड़ा सा गियर स्विच करना चाहूँगा सेलिब्रिटीज़ की दुनिया में।
करेक्ट।
ओके, कहाँ से स्टार्ट करें? क्योंकि अक्सर ना भारत के सेलिब्रिटीज़ इंटरनेशनल सेलिब्रिटीज़ की गेम प्लान को कॉपी करते हैं, और हॉलीवुड में रायन रेनल्ड्स ने uh, मेरे ख्याल से एक मोबाइल नेटवर्क खोला था, समथिंग लाइक दैट, और बहुत ज़्यादा कीमत के लिए ही sold it to I think A T and T if I am not mistaken.
हम्म।
फिर उन्होंने मेरे ख्याल से एक टकीला ब्रांड भी स्टार्ट किया था। बहुत सारे लोग वहाँ अल्कोहल के ब्रांड स्टार्ट करते हैं। वहाँ एक बहुत फेमस ब्यूटी कंटेंट क्रिएटर थी हुडा ब्यूटी, उन्होंने एक मेकअप की लाइन स्टार्ट करी and she became a millionaire. तो जितने भी भारतीय कंटेंट क्रिएटर, जितने भी भारतीय सेलिब्रिटीज़ हैं, uh, सारे वहाँ के लोगों को कॉपी करते हैं। वहाँ के एक मशहूर एथलीट है माइकल जॉर्डन, उन्होंने एयर जॉर्डन्स क्रिएट किए।
Correct.
Based on creation of Air Jordans वो बिलियनर बने लाइफ में। यहाँ के सारे क्रिकेटर्स अब uh, या तो uh, कपड़े की लाइन स्टार्ट कर रहे हैं, या स्नीकर्स के बारे में सोच रहे हैं, या स्पोर्ट्स एथलीजर के बारे में सोच रहे हैं। तो मेरा सवाल ये है कि ये सिर्फ 2024 की रियलिटी नहीं, ये पिछले 10 सालों की रियलिटी है। एंड मोस्टली जो मैंने नोटिस किया, 99% of celebrities fail at D to C.
हम्म
मेरे ख्याल से सिर्फ विराट कोहली का रॉन्ग और ऋतिक रोशन का hrx, ये दो ब्रांड्स हैं जिन्हें सक्सेस मिला है, जिनकी बातें एक्चुअली होती है लिविंग रूम्स में, कॉलेजेस में वगैरह। बाकी किसी भी इंडियन सेलिब्रिटी ने एक बड़ा डी टू सी ब्रांड नहीं बनाया। एंड I am sure कि एक्चुअली इंडियन सेलिब्रिटीज़ भी ये podcast देख रहे होंगे अब।
मेरी थियरी है कि डी टू सी बनाने के लिए एक टाइगर की ज़रूरत होती है, समवन हुज फुल्ली डेडिकेटेड, जो डी टू सी समझता है, जिसके पास एक्सपीरियंस है, नो how है, बिजनेस स्किल्स है। और सेलिब्रिटी का जॉब उनके क्राफ्ट से रिलेटेड होता है। अगर मैं एक यूट्यूबर हूँ, मैं मेरे YouTube गेम पर फोकस करूँगा, वो भी एक अलग से स्किल होती है। अगर मैं क्रिकेटर हूँ, मैं क्रिकेट पे फोकस करूँगा। अगर मैं एक एक्टर हूँ, मैं एक्टिंग पे फोकस करूँगा।
करेक्ट।
ओके, आ, इस पूरे रियलिटी को पहले ब्रेक डाउन करना चाहूँगा मैं, starting with H R X and wrong Kohli and Hrithik Roshan.
हम्म।
कुछ कुछ ऐसे भी रूमर्स है कि ऋतिक रोशन ने अपना थोड़ा सा स्टेक बेचकर सौ करोड़ से ज़्यादा रुपए कमाए हैं। I don't know true that is, but business circles में ऐसी बातें होती है। Again I boil down to just these two guys. इन दो ब्रांड्स ने सही क्या किया कि we are sitting on talking about these two brands.
सही तो एक ही चीज़ होती है, सही तो प्रोडक्ट होता है। प्रोडक्ट अगर आप क्रैक कर लोगे, देखो आ, मतलब आ, मुझे पर्सनली ये लगता है कि सेलिब्रिटी बनने में भी मेहनत गई। आपने भी you have your own app right on meditation, you also climbed a lot of ladders of success in your life. तो सेलिब्रिटी बनने में भी मेहनत जाती है, उतनी मेहनत प्रोडक्ट में करनी पड़ेगी। अगर आप आप ये सोचते हो कि इंडियन कंज्यूमर, मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया का सबसे होशियार कंज्यूमर है, ठीक है, मतलब इसमें कोई दो राय नहीं है। इंडियन कंज्यूमर की जो नॉलेज है, जो पकड़ है, बचपन से हम लोग जिस तरह से बड़े हुए, वो डीएनए हमारा कोई चेंज नहीं कर पाएगा, वो चेंज हो ही नहीं सकता, राइट। तो इंडियन कंज्यूमर बहुत शार्प है। सेलिब्रिटी आज, you know, for us our brand ambassador is Surya Kumar Yadav, you know, cricketer, very very successful at what he does. He brings in you know that एक uh, जो कॉन्फिडेंस uh, बोलते हैं ना, आजकल क्या होता है कि मैं डी टू सी से शॉपिंग कर रहा हूँ यार, Website फेक हो सकती है, मेरे पैसे जा सकते हैं। ही you know celebrity endorsement can be looked at two way. Celebrity starting their own brand और contributing to a brand and saying कि यार मैं इस ब्रांड में स्टेक लूँगा या मैं इस कंपनी में स्टेक लूँगा, फिर मैं ब्रांड एम्बेसडर भी बन जाऊँगा, फिर ये कंपनी you know बड़ी हो जाएगी और फिर हो सकता है वो कैश आउट करे या जो भी है। अगर आपको प्योर डी टू सी बनाना है, जैसे रॉन्ग और H R X product led companies हैं, इन्होंने प्रोडक्ट बहुत बढ़िया बनाया, राइट, इन्होंने प्रोडक्ट को सॉल्व किया, जिन कंपनीज से इन्होंने टाई अप किया, they were prima facie product company. तो पहला तो प्रोडक्ट सॉल्व करना है खाली, you know एक बार के लिए हो सकता है कि मैं किसी बैनर पे किसी सेलिब्रिटी को देख के एक एस्पिरेशन डेवलप कर लूँ कि मुझे वो खरीदना है, वो अलग बात है, बट दूसरी बार अगर उसका प्रोडक्ट ठीक नहीं है तो मैं नहीं खरीदने वाला हूँ, राइट।
Okay,
मतलब कोई भी हो, मैं किसी को भी प्रीच करता हूँ तो भी, मैं किसी का आर्डेंट फॉलोअर हूँ तो भी, एज अ कंज्यूमर मैं बहुत स्मार्ट हूँ, as a consumer Indian consumer बहुत स्मार्ट है। तो आपको प्रोडक्ट सॉल्व करना पड़ेगा। आपको जैसे एक एंटरप्रेन्योर प्रोडक्ट कंपनी बनाता है, वो प्रोडक्ट कंपनी बनानी पड़ेगी, वो प्रोडक्ट मार्केट फिट देखना पड़ेगा, कंज्यूमर की डिमांड समझनी पड़ेगी कि कंज्यूमर क्या चाहता है।
थोड़े से हल्के से back to student mentality and college mentality switch करते हैं।
हम्म
आ, जब मैं भी कॉलेज में था 2011 टू 2015 बहुत सारे लोगों को टी शर्ट ब्रांड स्टार्ट करने थे।
हम्म
आ, और एक पॉइंट के बाद कुछ कुछ लोग कहते हैं कि clothing brand स्टार्ट करने थे। जेन जीज भी स्पेशली टीयर वन में आ, बहुत सारे स्ट्रीट स्टाइल ब्रांड स्टार्ट कर रहे हैं। आ, तो जो आप ये कह रहे हो आपके मार्केट साइज के बारे में कि थाउजेंड एक्स की ग्रोथ बाकी है, ये सारे स्टूडेंट्स और यंग एंटरप्रेन्योर्स यूटिलाइज कर पाएंगे इस अपॉर्चुनिटी को?
हंड्रेड परसेंट इतना बड़ा मार्केट है, अपने को एंटरप्रेन्योर्स कम लगेंगे। मतलब इंडिया की अभी ये पोजीशन है कि एंटरप्रेन्योर्स कम है और मार्केट साइज बड़ा है, तो मुझे कहीं भी ये डाउट ही नहीं होता है कि अभी कहीं पर भी कोई सीलिंग हिट हो रहा है हमारा, राइट।
और आप सिर्फ फैशन की बात कर रहे हो
मैं तो जर्नलिस्टिक व्यू देखता हूँ इंडिया का, कंजम्पशन तो अभी चालू हुई है, राइट। अभी जेंजी कंज्यूमर जो है वो मार्केट में आना चालू हुआ है, वो तो पैसा खर्चने में विश्वास रखता है। हमारे you know our parents believed in saving, वो सेविंग में विश्वास रखते थे, पता है कि मतलब अपनी इनकम का दस बीस परसेंट ही स्पेंड करो, अस्सी परसेंट सेव करो। तो पेरेंट्स ने घर बना दिए, घर है, सब कुछ है। अभी मतलब you know Gen Z consumer thinks very different, he believes in living life, उसको तो ज़िंदगी जीने की है boss, you know he feels life is very short, ज़िंदगी जियो, मज़ा मारो। तो माने for everything consumption is going to grow, for everything, because you are going to move. आपकी इकोनॉमी फॉर्मलाइज भी होगी, आपकी इकोनॉमी में स्पेंडिंग पावर भी बढ़ने वाला है, you know people are going to come and spend, and we are just hitting the tip of the iceberg. अभी मुझे लगता है कि अभी तो बहुत जर्नी बाकी है।
तो ये 2024 और 2025 के कॉन्टेक्स्ट से बहुत ज़रूरी podcast है।
हम्म। नहीं नहीं मुझे लगता है अगले दस साल के लिए बहुत ज़रूरी है। मतलब बहुत सारी जगह आपने जो कॉलेज स्टूडेंट्स की बात करी, और uh, मुझे ऐसा लगता है कि इतना स्कोप है कि स्कोप तो एंडलेस है, बट ग्राइंड उतनी एंडलेस है।
<laughs>
सबसे पहले क्या है, आदमी मार्केट साइज नंबर सब फैंसी है, बहुत फैंसी लगता है, अरे तीन लाख करोड़ का मार्केट हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा।
जी जी।
एक्सेल शीट पर, पीडीएफ पर, प्रेजेंटेशन में सब जगह दिखता है ग्रोथ है। करने जाते हो तब रियलिटी चेक आता है।
स्विचिंग बैक टू सेलिब्रिटीज, मुझे सेलिब्रिटी पर्सपेक्टिव पता है कि सेलिब्रिटीज़ को ना कुछ कुछ स्मार्ट लोग मिल जाते हैं जो ये नंबर्स उनकी ओर फेंकते हैं और कहते हैं कि यार आप कितना ही कमा लोगे फिल्म्स के थ्रू, कितना ही कमा लोगे क्रिकेट के थ्रू, अभी ये करो।
हाँ। हाँ। हाँ।
फिर स्टार्ट करते हैं और फिर ढप। ये सेलिब्रिटीज़ की दुनिया में इतने फेलियर्स क्यों होते हैं डी टू सी को लेकर?
मैंने आपको बताया ना, सबसे बड़ा पॉइंट है इसका कि यूएस के कंज्यूमर और इंडिया के कंज्यूमर में जो मैं देखता हूँ, ये मेरा व्यू पॉइंट है कि बहुत फ़र्क है।
जी जी श्योर।
मैंने आपको बताया इंडिया का कंज्यूमर मुझे ऐसा लगता है दुनिया का सबसे होशियार कंज्यूमर है। He he doesn't get carried away.
उसको, और जेंजी तो स्पेशली, मतलब जेंजी तो उसको माल बढ़िया चाहिए, उसको डील बढ़िया चाहिए, प्रोडक्ट की वैल्यू पता है। हम छोटे थे तो हमें प्रोडक्ट की कोई मतलब, और दूसरा अवेयरनेस, सबके पास में आज access to the same amount of information है। सभी वही Instagram देख रहे हैं, वही कंटेंट देख रहे हैं, आपका शो देख रहे हैं, सबको सब ज्ञान मिल रहा है और ज्ञान तो बट रहा है मतलब। तो कंज्यूमर अवेयरनेस तो बढ़ती चली जा रही है। इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि celebrity led brands will definitely be successful. There is no way they will not be successful. They will also have their own share, उनका भी एक शेयर रहने वाला है। और उसमें भी वो लोग जो प्रोडक्ट में इन्वॉल्व है, वो लोग जो उस गेम को समझ के प्रॉब्लम सॉल्विंग में इन्वॉल्व है कि यार मुझे ब्रांड क्यों बनाना है, खाली फेस लगा देने से, ब्रांड बनाने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाला है। आपको ब्रांड की वैल्यू तो कंज्यूमर को डिलीवर करनी पड़ेगी कम वॉट में। एस्पिरेशन बिल्ड हो सकता है, आप बहुत जाने जा सकते हो, but does that translate into real sales is a question that we'll have to ask. सबसे बड़ा क्वेश्चन है, does that translate into repeat? आज ई कॉमर्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है रिपीट कंज्यूमर। अगर आप एक्सपीरियंस सही नहीं दोगे, आप डी टू सी में एक बार माल बेच दोगे, बाद में या तो वापस आ जाएगा, अगर वापस नहीं आएगा तो क्या होगा, वो कंज्यूमर या तो माल वापस आ जाएगा या कंज्यूमर वापस नहीं आएगा, दोनों में से एक चीज तो होने वाली। So then I think very good concept of having, uh, you know, uh, celebrity led brands, but they should stand for something. They should solve some problem. They should solve some product. कोई प्रोडक्ट ऐसा सॉल्व हो रहा है, और नहीं तो फिर वो जो इंडिया का you know luxury और उससे थोड़ा नीचे वाला मार्केट है, वो फिर वही दो तीन चार टका मार्केट है, उसमें आप माने अच्छा ब्रांडेड स्पेस में खेल लो, उसमें there is a limited scope currently in India, आगे जाके वो भी अनलॉक होगा। But examples of what,
एग्जाम्पल्स दे सकते हो brands in that space
मतलब सी टुडे मैं ज़ारा की बात करता हूँ, Zara you know for the western world और Europe is a it's a affordable premium kind of a brand.
जो
हमारे यहाँ पे Zara is mostly treated as you know more in the luxury space only, right?
okay, मतलब जिस तरह से हम शायद लाइफस्टाइल ब्रांड को देखते हैं, फॉरेनर्स उस पर्सपेक्टिव से ज़ारा को देखते हैं,
तो हंड्रेड परसेंट हाँ, उनके लिए वो अफोर्डेबल सेगमेंट में आता है।
राइट? ओके, बट इंडिया में ज़ारा हमारे लिए थोड़ा सा फैंसी है।
हाँ, हमारे लिए फैंसी है ना, मतलब तीन हज़ार की शर्ट फैंसी हुई ना, माने तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार फैंसी है।
हम्म,
I mean you can, me and you can have different perspective. हमारे पर्सपेक्टिव शायद हम बहुत नैरो माइंडसेट से मार्केट को देखते हैं, but where is majority of the India, right? And I think seventy percent of the shoppers today are shopping below thousand rupees, हज़ार रुपये के नीचे शॉप करता है। तीन हज़ार तो फिर लग्जरी हुई।
ओके, जैसे ज़ारा के फाउंडर ऑर्टेगा, इमांसियो और
हाँ, अरमान, हाँ, अरमांशो ऑर्टेगा।
is one of the richest people in the world.
हम्म
तो क्या अगर किसी ने भारत में एक क्लोथिंग लाइन आज स्टार्ट करी 2024 में और बहुत स्मार्ट गेम खेली, तो 20 साल 30 साल बाद क्या वो इंसान भी one of the richest in the world बन सकता है?
हम्म। उसके लिए खाली आ, हमारी खुद की जनता को पहले ज़ारा बोलना बंद <laughs> करके और डोमेस्टिक ब्रांड्स की बात करनी पड़ेगी। You know क्या हुआ है कि हम इनग्रेन्ड हो गए हमारे माइंडसेट में कि यूरोपियन है तो बढ़िया है, अमेरिकन है तो बढ़िया है, अच्छा है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि अच्छा नहीं है, बहुत सुपर है, बहुत बढ़िया है, they are very good companies, large organizations, what they have built is amazing, but हमें हमारे ब्रांड्स के बारे में बात करनी पड़ेगी, राइट। वोकल फॉर लोकल जो है कि यार मैं पहनूंगा इंडियन, मैं बाहर जाऊंगा तो बात करूंगा इंडियन ब्रांड्स की। मेरा बहुत बड़ा ड्रीम है लाइफ में कि यार जैसे हम बात करते हैं यार सिटी में you know ये ब्रांड आ गया, सिटी में वो ब्रांड आ गया, अरे मतलब मैं इंदौर से हूँ, राइट, तो इंदौर के लिए तो बहुत सारी चीज़ें बैक टेन ईयर्स बैक बहुत नई थी, मैकडोनल्ड्स भी आया तो नया था कि मैकडोनल्ड्स आ गया। तो वैसे पहले हमें हमारे डोमेस्टिक ब्रांड्स की उस तरह से बात करनी पड़ेगी, उतना एक्साइटेड होना पड़ेगा कि यार you know से फॉर एग्जाम्पल मैं सोचता हूँ कि यार यूएस में लोग ऐसी बात कर सकते हैं कि अरे यार इंडियन गराज आ गया इंडिया से, और उसके लिए पहले हमें पैशनेट होना पड़ेगा हमारे you know brands के लिए।
हम्म, हम्म,
आप इंडियन हमारे ब्रांड का, जैसे मेरे ब्रांड के टैग में मैं बड़ा बड़ा मेड इन इंडिया लिख के भेजता हूँ, आत्मनिर्भर भारत लिख के भेजता हूँ, किस लिए? इट्स जस्ट you know के लव फॉर द कंट्री कि यार अपने कंट्री के ब्रांड बाहर जाएं और वहां पे ये बात हो कि यार you know India का ये ब्रांड खुल रहा है यहाँ पे, और वहां लाइन लगे।
हम्म,
आज एप्पल स्टोर के बाहर लाइन लगती है, इवन इंडिया में लगती है। तो अगर वो हमने इंटरनली स्टार्ट किया तो यहाँ के एंटरप्रेन्योर्स ज़रूर, और हमारे यहाँ के भी फैशन एंटरप्रेन्योर्स है चाहे लाइफस्टाइल एंटरप्रेन्योर्स है, I am hundred percent sure कि आज भी लार्जर कॉर्पोरेशंस तो मतलब world over maximum Indians run कर रहे हैं, right. The only point is हम वहाँ की कंपनीज रन कर रहे हैं, you know some of our you know people are the CEOs of the top companies of the world, तो हम खुद के लिए क्यों नहीं कर सकते खाली? एंड वो आ रहा है, मतलब आई कैन सी दैट. ऐसा नहीं है कि इंडिया में अभी इंडियन ब्रांड्स के लिए जो रिस्पेक्ट है, क्रेजी क्रेजी, मतलब it's amazing the way people have started looking. लग रही है लाइन, मतलब इंडियन ब्रांड्स के स्टोर के बाहर भी आज वही एंथुजियाज्म है जो एंथुजियाज्म हम पहले फॉरेन ब्रांड्स के लिए दिखते थे, तो वो अवेयरनेस बहुत डीपली बिल्ड हो रही है, इंडियन स्टोरी बहुत डीपली बिल्ड हो रही है, ब्रांड इंडिया बहुत स्ट्रांगली बिल्ड हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म,
पहुंच जाएंगे, आप चालू करो।
मैं ये क्लोथिंग डी टू सी के बारे में बहुत पढ़ता हूँ। ये पता चला है कि ज़ारा ने इतना ज़्यादा सक्सेस देखा था क्योंकि एक डिज़ाइन और क्रिएटिव एंगल भी रहता। एवरीथिंग फ्रॉम जब आप उस ज़ारा स्टोर में एंटर करते हो, हमेशा ग्रे पेंट लगी हुई होती है, अ, उनका डेकोर बहुत स्टैंडर्डाइज्ड है दुनिया भर। मेरा एंगल ये है कि देखो, हम एज यूट्यूबर्स बेसिकली क्रिएट कर रहे हैं चीज़ों को, कंटेंट को क्रिएट कर, बहुत ज़्यादा क्रिएटिव एनर्जी लगती है to be able to create content, even if it's a podcast.
Correct.
The same creative energy is required in a clothing line. तो एक ज़ारा हेडक्वार्टर्स में कहीं स्पेन में या जहाँ भी एक बहुत बड़ी क्रिएटिव टीम बैठी है जो अलग-अलग कपड़े डिज़ाइन करते जा रही है और देख रही है कि यार ये रैम्प वॉक्स पे कैसे कपड़े पहन रहे हैं लोग, आजकल क्या ट्रेंडिंग है, कैसे सिलुएट्स, कैसे कलर्स, कैसे मटेरियल्स वगैरह, एंड भर भर के डिज़ाइन कर रही है। तो I feel कि ये क्लोथिंग लाइन की सक्सेस में ये क्रिएटिव एंगल बहुत ज़रूरी है, एंड इसलिए you need to be very dedicated as a founder of such a brand.
आपको clothing brand बनाना है, आपको ये करना ही पड़ेगा।
वाह।
अगर आप नहीं करोगे और आप इसके लिए टीम भी डालोगे तो भी आपको मेहनत करनी पड़ेगी उस प्रोडक्ट को वहां लेके जाने के लिए जहां आप समझते हो कि आप कंज्यूमर को टारगेट कर रहे थे। तो खाली समझो एक डिज़ाइन टीम, एक मैन्युफैक्चरिंग टीम या किसी और के पास में जाके भाई तेरी डिज़ाइन दिखा दे और उसके ऊपर मैं मेरा लेबल लगा दूं और फिर मैं you know मेरी ब्रांड वैल्यू पे बेच लूँ, वो बहुत डिफिकल्ट काम है। हो सकता है बट बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, राइट।
हम्म।
उससे it's a technical field. Fashion is not how we see it. Fashion is a very technical field. यहाँ पे आपको फोरकास्टिंग पता होनी चाहिए, क्या मार्केट में ट्रेंड्स आने वाले हैं। अभी लूज फिट चल रहा है, छः महीने में सडनली स्लिम फिट वापस अंदर आ जाएगा, क्या करोगे? आपको इमीडिएटली चेंज करना पड़ेगा, पूरी सप्लाई चेन मैकेनिज्म चेंज करना, फिट चेंज करना पड़ेगा, स्टोर में वापस स्लिम फिट का माल भेजना पड़ेगा। तो आसान थोड़ी है। और अब तो फास्ट फैशन आ गया, ओकेजन इतने हो गए जेनजी के पास में। पहले ऑफिस जाते थे तो बोलते थे यार फॉर्मल पहन के जा, कैसे जा रहा है। आज हमारे ऑफिस में, इनफैक्ट टीआईजीसी के ऑफिस में <laughs> मैं देखता हूँ, मैंने मैं खुद भी फैशन पहन के जाता हूँ, सब अपना अपना स्टाइल पहन के आते हैं, कोई शॉर्ट्स में भी आता है, कोई वेस्ट भी पहन के आता है, सब सब तरह के कपड़े पहन के आते हैं। तो इसलिए फास्ट फैशन आ गया, क्योंकि अब जेनजी बहुत एक्सप्रेसिव है, वो नहीं समझता है कि यार मेरे को ऑफिस जाना है तो मेरे को फॉर्मल पहन के जाना है, वो तो समझता है मैं जिसमें कंफर्टेबल हूँ, राइट। और हमारे टाइम पे लोग जज भी कर लेते थे, अभी का जेनजी तो कंज्यूमर एक दूसरे को अप्रिशिएट करता है, अरे यार मस्त लग रहा है तूने तो पहने, राइट। और हमारे केस में क्या होता था, अभी क्या पहन के आ गया, बहुत बड़ा चेंज है। इसके कारण फास्ट फैशन आ गया कि अब people are ready to try. आप देखो ओकेजन्स कितने हो गए। हमारे लिए ओकेजन क्या था, दिवाली, एक बार दिवाली में कपड़े मिलते थे, मामा मासी किसी की शादी उसमें कपड़े मिलते, किसी की भी घर में शादी है उसके कपड़े मिलते थे, माने ओकेजन बेस्ड बाइंग थी। आज तो शाम को ओकेजन है, मैं डेट पे जा रहा हूँ, राइट, कल सुबह दोस्तों के साथ फुटबॉल खेलने जा रहा हूँ, परसों से मैंने डिसाइड किया है कि यार मैं दो घंटे म्यूज़िक सीखने जाऊँगा, और हर ओकेजन की ड्रेसिंग है, और रात को मैं नेटफ्लिक्स एंड चिल कर रहा हूँ, और अब मैं हॉलीडे पे जा रहा हूँ गोवा में, तो वो वार्डरोब मेरी अलग बनेगी।
हम्म, क्योंकि Instagram पे दिखाना है सबको।
हाँ, वो एक बहुत बड़ा <laughs> बून कह लो या प्रॉब्लम कह लो, बट तो इतने ओकेजन और उतने ओकेजन के लिए उतनी ड्रेसेस, तो फास्ट फैशन का कॉन्सेप्ट आ गया। अब आप बोल रहे हो मैं एक ब्रांड लॉन्च करूंगा, उसमें प्रोडक्ट लॉन्च करूंगा, अरे उसको फास्ट भी करना पड़ेगा, उसकी इकोसिस्टम भी डेवलप करनी पड़ेगी। जब हमने इंडियन गराज इनिशियली चालू किया, हमको सौ डेढ़ सौ पीस बनाना होता था, और सौ डेढ़ सौ पीस कोई फैक्ट्री नहीं बनाती है। It was like a tailoring job, right, और प्रोडक्ट भी राइट वैल्यू पे बनाना है। तो फैक्ट्री में बैठे अपने साथ एंटरप्रेन्योर्स को जोड़ा कि यार आपका बीस साल का एक्सपीरियंस है प्रोडक्शन में, एक काम करो आप बारह मशीन लगा लो, पंद्रह मशीन लगा लो, हम हेल्प करेंगे, लेकिन माल हमारा बना के दो। मेरे पास में आज ऐसी कम से कम साठ से सत्तर फैक्ट्रीज है जो डेडिकेटेडली कैप्टिव कैपेसिटी की तरह इंडियन गराज के लिए काम करती है। ये सब कौन लोग हैं? ये यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं जो टेक्निकल फील्ड्स, मतलब वो अपैरल में कहीं पर काम कर रहे थे, राइट, कोई प्रोडक्शन मैनेजर था, कोई फैक्ट्री मैनेजर था, वो सब एंटरप्रेन्योर बने। किसी ने बारह मशीन से सौ मशीन पे स्केल किया, किसी ने पचास मशीन से डेढ़ सौ मशीन पे स्केल किया। ये दस साल का सप्लाई चेन है जो क्रिएट हुआ है।
वाह।
और ये सारे कौन लोग हैं जो मैंने समझो अपनी जॉब में पच्चीस पचास हज़ार रुपया कमा रहे थे, आज अपना बिजनेस करके डेढ़ लाख रुपया दो लाख रुपया घर लेके जा रहे हैं। तो ये सारा इकोसिस्टम आज फास्ट फैशन है, मेरे पास में कैपेसिटी है, मैं चेंज कर दूंगा, आप सोचते रह जाओगे कि यार मैं मेरे इसमें अभी चेंज करूं, फिर मैं मैन्युफैक्चरर के पास जाऊं, फिर वो मैन्युफैक्चरर मुझे प्राइसिंग करके भेजेगा, मैं वो प्राइसिंग अप्रूव करूंगा, फिर मैं ये करूंगा, फिर वो स्टोर में जाएगा। मैं तो तीस दिन में माल तब तक बेच के खाली कर दूंगा सर, आप सोचते रह जाओगे। तो पॉइंट इज की इकोसिस्टम, अगेन आपको इकोसिस्टम क्रिएट करना पड़ेगा। You can not just say मैं एक clothing brand चालू करना चाहता हूँ और उसके पीछे डिज़ाइन का इकोसिस्टम, स्क्रेपिंग का ecosystem. Back in the days हमारा स्क्रेपर कौन था? रिटेलर। दो हज़ार तेरह में length and breadth of the country मैंने कवर किया, बैग लेके मैं रिटेलर के पास जाता था, उसको सैंपल दिखाता था, वो मेरा स्क्रेपिंग सिस्टम था। वो मुझे बताता था ये सैंपल अच्छा है, ये सैंपल बहुत बढ़िया बना है, ये सैंपल ख़राब है। तीन सौ चार सौ रिटेलर तक हमने इंडियन गराज को पहुंचाया। उससे सबसे बड़ी लर्निंग प्रोडक्ट की मिली। आपको जाना पड़ेगा रिटेलर के पास में, सिखाएगा कौन? प्रोडक्ट खाली बना लेने से काम नहीं होगा, उसके अंदर फीडबैक बहुत आएंगे।
वाह।
मैं पंद्रह सौ किलोमीटर हम ट्रैवल करते थे, बैग लेके एक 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 रिटेलर के पास जाते थे, अपना सैंपल दिखाते थे, उनसे फीडबैक लेते थे, रात को जाके फीडबैक को नोट करते थे, अपने डिज़ाइनर को भेजते थे, भाई अगले बार प्रोडक्ट में अपने को ये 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 चीज़ें और ध्यान रखनी है, मार्केट में ये नया आ गया। और रोज़ फैशन चेंज हो रहा है।
राइट? तो आपको उतनी एजिलिटी डेवलप करनी पड़ेगी। आप रात को मेडिटेशन की ऐप पे जाते होगे शायद, राइट, और आप मेडिटेट करते होगे। मैं रात को पिंटरेस्ट पे जाके कपड़े ढूंढता हूँ। <laughs> कि आप समझ रहे हो, डिनर टेबल पे ये बात होती है कि आज प्रोडक्शन कितना आया,
आपने बहुत अच्छे से ये भी समझाया कि सेलिब्रिटीज़ ये डी टू सी ब्रांड्स क्यों नहीं कर पाते।
पता नहीं शायद आंसर हो गया होगा, but
Bro this is very time consuming जो आप कह रहे हो।
हाँ
और हमारे देश में अगर ये डी टू सी ब्रांड खड़ा करना है तो एकदम घिसाई करके अंदर घुस के खड़ा करना पड़ेगा। वही टाइगर की गेम है। तो उन सेलिब्रिटीज़ को भी एक केपेबल को फाउंडर की ज़रूरत है।
hundred percent
Each each for each business.
capable co-founder, ecosystem creation will take its own time. तब तक हार नहीं मान सकते, आपको लगे रहना पड़ेगा।
एक पर्सपेक्टिव यहाँ मैं देना चाहूँगा from the content creation angle. जितने हमारे इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग के प्राइसेस होते हैं एट दिस पॉइंट, जो टॉप के कंटेंट क्रिएटर्स हैं जो बहुत टाइम से रहे हैं, it's higher than what Bollywood actors charge. Why? क्योंकि ब्रांड समझ चुके हैं कि कंटेंट क्रिएटर्स एक्चुअली चीज़ें बेच सकते हैं, क्योंकि ऑडियंस ज़्यादा डेडिकेटेड होती है, कंटेंट क्रिएटर्स ज़्यादा ऑनेस्ट होते हैं, और content creators only take up the brands which they know appeal to the audience, and they are usually the brands that the content creator would use themselves.
हम्म, correct.
Uh, over nine years मैंने नोटिस किया even through Monk Entertainment, our talent management agency, कि uh, brands are directing more money towards content creators than actors, क्योंकि content creators actually sales generate कर पाते हैं। uh, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ कि अगर दूसरे ब्रांड्स की चीज़ें नहीं बेच पा रहे actors, how will they be able to sell their own thing? The top actors also. क्या एक टॉप एक्टर कन्विंस कर पाएगा कंज्यूमर को कि यार मेरी ये शर्ट खरीदो?
हाँ, एक बार के लिए, पहली बार के लिए तो कन्विंस कर लेगा, ब्रांड की एस्पिरेशन भी बन जाएगी। फिर मैंने आपको कहा ना, बाद में सारा गेम प्रोडक्ट का है, सारा गेम प्रोडक्ट का है। प्रोडक्ट अच्छा होना चाहिए, रिपीट कंज्यूमर अगर आ रहा है तो इट्स पॉसिबल। मतलब रिपीट कंज्यूमर तभी आएगा जब आप कंज्यूमर की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, तब आप कंज्यूमर को सुन रहे हो कि भाई उसको क्या चाहिए, राइट?
मेरे ख्याल से के ब्यूटी जो कटरीना कैफ का ब्रांड है, that's doing well. I believe Deepika Padukone ने भी एक ब्रांड लॉन्च किया था, उसकी चैटर हो रही थी थोड़े टाइम पहले, but I don't keep up with that space, so I am not too sure how it's doing. But out of the male celebrity brands, I only know Hrithik Roshan's brand and Kohli's brand. और के एल राहुल ने अभी एक परफ्यूम ब्रांड लॉन्च किया, uh, हार्दिक पांड्या ने खुद का अपैरल लॉन्च किया। आई फील कि ये ना टॉप रंग ऑफ सेलिब्रिटीज है। I feel they still have a chance at it. But ये जो बाकी के जितने भी सेलिब्रिटीज हैं हमारे देश में, do they have that kind of power to convince the consumer to buy your stuff?
Power तो है ही, that is why they are celebrities, right? Power तो एग्जिस्ट करता ही है। पावर के साथ में प्रोडक्ट का जो फिटमेंट है वो बहुत ज़रूरी है। मेरा सिंपल ये बोलना है कि आप ब्रांड एम्बेसडर है सूर्य कुमार, राइट? तो जो सूर्या के फैंस है से फॉर एग्जांपल, या सूर्या के थ्रू हमारा ब्रांड और नोटिस होगा, वो लोग खरीदेंगे, एक बार के लिए खरीदेंगे। उसके बाद तो मेरे प्रोडक्ट की पावर है ना, उसके बाद अगर वो रिपीट आएंगे तो वो वापस प्रोडक्ट के लिए आएंगे।
Hmm.
आज हमारा मार्केट में रिपीट रेट है पचास से साठ परसेंट। कंज्यूमर वापस आता है, खरीदता है। क्यों खरीदता है? राइट? हमने तो मार्केटिंग में पैसा खर्च ही नहीं किया, हमारी तो नो मार्केटिंग की स्टोरी है, पैसा ही नहीं था। पैसा होता तो मार्केटिंग में खर्च करते। तो हमने अप्रोच क्या लिया? तो आप सेलिब्रिटी एंडोर्स ब्रांड की अगर बात करते हो तो स्टार्टिंग में एक एडवांटेज है, इमीडिएट एडवांटेज ये है कि इमीडिएटली एक जंप मिल जाता है, बट उसका मतलब ये नहीं है कि वो ब्रांड जीत जाएगा और उसका मतलब ये भी नहीं है वो ब्रांड नहीं बन पाएगा। दोनों ही तरफ से फाइनल आपका जो है वो has to be your repeat consumer, your product, your product market fit, वो बहुत ज़रूरी है।
Okay.
तो any you you can talk about, like you spoke about, is there a particular celebrity who will be able to make it successful? No. ऐसा कोई नहीं है कि यार पर्टिकुलर सेलिब्रिटी ने पर्टिकुलर लाइन ले ली या पर्टिकुलर एंडोर्समेंट कर दिया तो वो सक्सेसफुल हो जाएगा। धंधा धंधे की तरह ही बनेगा, राइट? सेलिब्रिटी से ब्रांड को पावर मिल सकता है, एस्पिरेशन मिल सकता है, uh, एक uh, क्या बोलते हैं वो रेस में आगे स्टार्ट कर सकता है, बट उसके बाद में क्या, राइट?
It's like graduating from IIT.
उसके बाद में
आपको एक स्टार्ट में बहुत बड़ा पैकेज मिल जाता है, you know it.
हाँ ये तो
10-20 years on, it's about your own career performance.
हाँ बट हाँ हंड्रेड परसेंट हाँ, बट उसने आईआईटी में भी मेहनत करी है तो उसको करियर वही एग्जैक्टली राइट, तो उसको करियर में भी मेहनत करनी पड़ेगी, राइट? तो करियर में मेहनत करेगा तो ही विल ग्रो, नहीं मेहनत करेगा तो he will not grow. Just by having that start of beautiful example, I think uh, you gave it much better than what I could actually explain. So uh, yeah.
IIT का छापा स्टार्ट में आपको बहुत बड़ा प्लेसमेंट ऑफर देगा, but over time it's your career performance.
हाँ हाँ
Celebrity का छापा इनिशियली आपको बहुत ज़्यादा सेल्स दे देगा, but then eventually it's performance.
recognition दे देगा, एस्पिरेशन वैल्यू बिल्ड कर देगा, सेल्स ज़्यादा देगा कि नहीं वो भी अगेन प्रोडक्ट और प्राइसिंग पर डिपेंड करता है। बट हाँ, एक रेस में थोड़े आगे से चालू करोगे ऐसा है। हाँ, हम तो देखो, हम तो पीछे वाले घोड़े हैं, राइट? हम तो मतलब I didn't have any money to do any marketing, तो मैंने बोला मोस्ट मार्केटेड ब्रांड नहीं बनाएंगे, मोस्ट डिस्ट्रीब्यूटेड ब्रांड बनाएंगे, जितने लोग पहनेंगे अपने आप मार्केटिंग हो जाएगी, प्रोडक्ट अच्छा है, वर्ड ऑफ माउथ से चले जाएंगे। आज you know समझ लो मोटा मोटा आज 400 करोड़ का माल बेच रहे हैं, तो that's a testimony to the fact कि if the product is good and though you are short on marketing budget or you may have no marketing budget, you will get there.
You will definitely get there.
Okay. एक और सेलिब्रिटी ब्रांड है जिसकी बात नहीं हुई अब तक, अब होने वाली है, बीइंग ह्यूमन, सलमान खान।
हाँ, देखो कितना पावर है।
और उन्होंने I think he really peaked out with Being Human during his best phase of film also. वो 10 साल 2010 से 2020 तक जब उनका गोल्डन पीरियड चल रहा था, एट द सेम टाइम वो हर जगह बीइंग ह्यूमन पहन के जाते थे।
हाँ, correct. So that's what we miss that big story. Like Hrithik, like you know, वो भी हमेशा you know everywhere he used to wear Being Human and that used to happen.
hmm,
But ठीक है ना, मतलब अगेन उधर भी फाइनली क्या है, सेल तो तभी बढ़ेगी uh, जब भी उनका फुटप्रिंट और बढ़ता चला जाएगा। फुटप्रिंट बढ़ाना आसान हो जाता है थोड़ा, बट अगेन वो फुटप्रिंट, मैं एक रिटेलर हूँ, मैं एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। मैं एक रिटेलर हूँ, मुझे किस चीज़ से मतलब है, मेरी पर स्क्वायर फीट सेल हायर होनी चाहिए, करेक्ट। अब मेरी पर स्क्वायर फीट सेल कब हायर होगी? जब कंज्यूमर आके मेरा माल खरीदेगा। कंज्यूमर आके माल नहीं खरीदेगा, राइट, तो मेरी पर स्क्वायर फीट सेल हायर नहीं होगी। तो मैं एक बार के लिए जगह दे दूंगा और उस जगह पर आके लोग माल देख लेंगे। उसके बाद में अगर माल बिक गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बिका तो फिर वो कोई भी हो, मेरे को तो मेरी दुकान का रेंटल निकालना है ना, मेरे को तो मेरी पर स्क्वायर फीट सेल से मतलब है। एक ब्रांड मुझे per day per square feet पचास रुपया दे रहा है, एक ब्रांड मुझे per day per square feet बीस रुपया दे रहा है। अब वो चाहे किसी का भी ब्रांड हो, मेरी तो रेंटल वेस्ट हो रही है। मैं तो बोलूँगा भाई मुझे तो ये पचास वाला वापस चाहिए, एक और पचास वाला लेके आओ, अब वो चाहे कोई भी ब्रांड हो।
हम्म।
So I think that is what it is.
According to me ये बहुत ज़्यादा रेलिवेंट कॉन्वर्सेशन है, keeping modern day entrepreneurship in mind.
Hmm,
बहुत सारे लोगों को फैशन ब्रांड स्टार्ट करने, पर किसी को पता नहीं कि कहाँ से शुरुआत करें।
हाँ,
मैंने भी इतनी ज़्यादा पढ़ाई के बाद कुछ प्रैक्टिकल सीखा नहीं है। सबसे प्रैक्टिकल कॉन्वर्सेशन है अकॉर्डिंग टू मी जो आप कह रहे हो, क्योंकि whatever you are saying is based on actual experience.
बहुत ज़बरदस्त लर्निंग्स है। जब आप रिटेलर के पास में माल लेके जाते हो, आपको तो ये लगता है ना आपका प्रोडक्ट अच्छा है। किसको लगता है मेरा प्रोडक्ट ख़राब है? किसको लगता है मेरा बच्चा ख़राब है, राइट? वो कितनी भी मस्ती करके आ जाए स्कूल में अपना बच्चा, अपने को क्या लगता है कि यार मेरे बच्चे ने नहीं करा होगा। एक बार तो हम ये भी सोच लेते टीचर की मिस्टेक होगी, मेरा बच्चा तो बहुत सीधा है। तो वैसे ही प्रोडक्ट का है, वैसे ही for me Indian Garage is my baby. तो मुझे मैंने हमेशा अगर मैं ये सोच के रिटेलर के पास जाऊँ कि यार मेरा प्रोडक्ट अच्छा है, आप ख़राब क्यों बोल रहे हो, राइट? नहीं बोलता नहीं है रिटेलर ख़राब, I am just giving you वो फीडबैक देता है। तो ये एक कांस्टेंट फीडबैक प्रोसेस है जो आपको लर्न करना ही पड़ेगा। रिटेलर, जब मैं आपको बोल रहा हूँ कि हमारा डेटा स्क्रेपर हुआ करता था, तब थोड़ी टेक था जो टेक ये बताता था कि कौन सा माल बिक रहा है कौन सा नहीं बिक रहा। आज तो टेक आ गया, आज आपको एवरी डे आपको पता चल सकता है मेरी कौन सी स्टाइल बिक रही है, कौन सी नहीं बिक रही है, कौन सी कितनी बिक सकती है, किसका कितना पोटेंशियल है। आज तो उन सब चीज़ों के लिए टेक है। हमने जब, मैंने जब धंधा खड़ा किया तब ये सारे टेक भी धीरे धीरे खड़े हो रहे थे, इनका तो मैंने ऑनसेट हुआ था तब। तो तब फीडबैक मैकेनिज्म क्या था?
हम्म।
आपको खुद ही लेना पड़ता था फीडबैक।
जी।
और मैं तो आज भी खुद लेता हूँ, आज भी रात को बैठ के डेटा स्क्रेप करता हूँ कि भाई कौन सी शर्ट ऊपर आ रही है, कौन सी नीचे जा रही है, कौन सा फैशन बिक रहा है, कौन सा नहीं बिक रहा है, किस तरह का फीडबैक डिज़ाइनिंग टीम को देना है अपने को, और मंथली रिपोर्ट्स पब्लिश होती है, टेक यूज़ करते हैं, राइट। अब टेक है, बट आज भी रियल टाइम जो एक्सपीरियंस है वो कहाँ से आता है?
ओके, आ, एक एक्सपेरिमेंट करते हैं।
श्योर।
ये शायद ना पाँच हज़ार रुपए की होगी इन अ सेल, तो इस actual price must be seven thousand rupees शायद रफली।
हम्म।
इसकी कॉस्ट प्राइस क्या है?
ये तो मैंने जब आपको पहने हुए देखा था, जब से मैं इसकी कॉस्ट प्राइस कैलकुलेट कर रहा हूँ। <laughs> तो हमारा दिमाग ऐसे ही चलता है ना, मतलब, मतलब हम तो यही सोचते हैं अच्छा ये पहना है कौन से ब्रांड का होगा, you know क्या कॉस्ट में बना होगा, क्या कॉस्ट में बेच रहा होगा। तो हमारा जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है वो ऐसे ही, वो पूरे दिन यही काम करता रहता है। आप जैसे एयरपोर्ट जाते हो, आप जनता देख रहे हो, मैं फिट देख रहा हूँ, राइट, कि हमने अभी विमेंस वेयर ब्रांड लॉन्च किया है, तो मैं ये ऑब्जर्व करता रहता हूँ कि कितनी विमेन स्लिम फिट डेनिम पहन रही है, कितनी लूज फिट डेनिम पहन रही है, कितनी विमेन क्रॉप टॉप पहन रही है, या कितनी विमेन ड्रेसेस पहन रही है। तो वो तो एक मतलब नाउ दैट्स लाइक अ, वो कौन सा रिएक्शन बोलते हैं ना, मतलब इट्स लाइक अ, हाँ रिफ्लेक्स है वो कि, बट मैं आपको कॉस्ट बताऊंगा तो शायद पहनना छोड़ दोगे, तो इसलिए लेट्स नहीं नहीं <laughs> मतलब देखो इसमें आर एन डी की एक प्रोडक्ट की एक कॉस्ट होती है, उसके बाद में ब्रांड की एक कॉस्ट होती है, उसके बाद में ये लोग रिसर्च डेवलपमेंट बहुत करते हैं उसकी एक कॉस्ट होती है, मार्केटिंग बहुत करते हैं उसकी एक कॉस्ट होती है।
रिफ्लेक्स। नहीं, बोलो बोलो। जी जी,
तो प्रोडक्ट में आपने जो पहना है उसमें खाली प्रोडक्ट की कॉस्ट देखना मैं कहूँगा कि गलत है।
गलत है। ओके,
हाँ, मतलब वैसे देखने जाओगे तो बहुत चुभेगा, बट मतलब लग्जरी ब्रांड्स में चुभेगा, मतलब ऑनेस्टली लग्जरी ब्रांड्स में चुभेगा।
इट्स फाइन। ये मतलब ये री
Product and price is a factor of how well you are buying first, how much you are spending on marketing, are you charging your customer for the brand. मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि बहुत फाइन से फाइन भी कपड़ा ले लो और बहुत अच्छा एक मिल का दूसरा कपड़ा भी ले लो, तो उसमें अगर एक शर्ट मैं बना रहा हूँ तो बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया तो दो तीन सौ रुपये का फ़र्क आ सकता है कॉस्ट प्राइस में, राइट। एक नॉर्मल ब्रांड की मैं बात कर रहा हूँ, मतलब समझो कोई एक अगर हज़ार में बेच रहा है और तीन हज़ार में बेच रहा है, उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं आ सकता। सबसे बेस्ट कपड़ा लेके भी इनपुट कॉस्ट में, on the product product per se I am saying, but उनकी बाकी कॉस्ट भी बहुत हाई रहती है। सो ये बोलना कि वो ज़्यादा चार्ज करके, that's their game, right, they are charging you for it because there is also some amount of exclusivity,
हम्म
बट उसका मैंने आपको बताया ना कि हमने आज तक मार्केटिंग में पैसा नहीं जलाया। जितने डी टू सी ब्रांड्स बने, मोस्ट ऑफ देम केम फटाफट इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग किया, ये मार्केटिंग किया, वो मार्केटिंग किया, रोज you know content बनाया, रील बनाया, ये बनाया, वो बनाया। आ, हमने मार्केटिंग तब तक नहीं किया, या अभी भी हमने बहुत छोटा मार्केटिंग चालू किया है जब तक हम उस स्केल पे ना पहुंच जाए कि हम वो मार्केटिंग की कॉस्ट भी प्रोडक्ट के ऊपर डालें। हमने जब when we decided to pick up Surya Kumar as a brand ambassador, तब भी, तब उस स्केल पर जाके हमने उन्हें अप्रोच किया जब हमें पता था कि उसकी कॉस्ट हम प्रोडक्ट पे नहीं डालेंगे या उसकी बर्डन हम हमारे कंज्यूमर पे नहीं डालेंगे।
गौर, मैं बिजनेस मजबूत था, ये बस एक एक्स्ट्रा एडेड एंगल है।
तो हाँ, मतलब पहले नंबर क्रिएट किया, तो वो सबकी अपनी अपनी अप्रोच है लाइफ में यार।
हम्म।
आप, आप लग्जरी ब्रांड बनाओगे तो पहले आप बढ़िया पार्टी रखोगे, you know yacht पे लेके जाओगे, you you know probably fancy you know ramp walk कराओगे, ये करोगे वो करोगे, तो वो कॉस्ट तो कहीं से निकलनी है। आप एस्पिरेशन बिल्ड करो। अभी आप समझो ब्रांड खोलते हो या आप कल you know if you start a apparel brand, if you have knowledge of that you can do it. अगर आपको पता ही नहीं है कि यार कलर टेस्टिंग क्या होती है, स्पायरलिटी टेस्टिंग क्या होती है, right, dry crocking, wet crocking, which is something to do with colour only, tensile strength क्या है, टीयर स्ट्रेंथ क्या है, आपको पता नहीं होगा तो आप नहीं करोगे। फिर आपको वापस कुल मिला के you will have to go to a manufacturer जो ये प्रोसेस फॉलो करता है, then he will charge you for all of it. So I think very very interesting and important point that price से क्वालिटी का कोई कोरिलेशन नहीं है।
डैम,
इसका मैंने ये बहुत बड़ा मिथ है, एटलीस्ट आज की दुनिया में, if you are buying with the right brands.
मेरी होप ये है कि इस podcast के थ्रू कोई एम्बिशियस फैशन एंटरप्रेन्योर बहुत कुछ सीखे।
मैं ये बोलता हूँ कि during the journey of this brand creation her cheese figure out हो सकती है। You have to start with the right mindset.
हम्म।
बनाना है इसलिए कि मुझे बेचना है और फिर पैसे उठाने हैं, फिर क्या करोगे? अभी मेरे को बहुत पैसे आ गए, I just after hitting a ceiling of what I could do, मैं जो बूटस्ट्रैप करके कर सकता था वो करने के बाद में अब मुझे लगा कि यार अब अगर इस ब्रांड को और ग्रो करना है तो मुझे मेरे बच्चे का को पेरेंटिंग करना ही पड़ेगा, राइट। तो हमने आदित्य बिरला से इन्वेस्टमेंट लिया, right, and they partners us for the now the next journey of the brand क्योंकि तीन सौ चार सौ करोड़ के ऊपर क्या बूटस्ट्रैप करूँगा? मतलब हालत एक लेवल आ गया था कि जहाँ पर अब अगर पैसा नहीं आया तो ये बच्चा यहीं रह जाएगा।
आप एकदम बेसिक लेवल से ये समझा सकते हो कि ये क्यों होता है? Why can't you go beyond point by bootstrapping?
देखो, हर बिजनेस की अपनी एक रिक्वायरमेंट होती है वर्किंग कैपिटल की। हमारा जो बिजनेस है वो बड़ा वर्किंग कैपिटल इंटेंस है, उसमें काफ़ी वर्किंग कैपिटल लगती है।
Cost price of clothes, of marketing, of salaries वगैरह।
uh, कपड़े में स्पेसिफिकली कपड़ा खरीदते हो, उसकी कन्वर्जन की गारमेंट की एक टाइम होती है, जो कि समझो आपने कपड़ा खरीदा, अगर आपकी डिज़ाइन रेडी है तो साठ से सत्तर दिन आपको लगेगा टू कन्वर्ट, तो वो आपका वर्किंग कैपिटल गया। अब आप जब बनाते हो पांच साइज़ बनाने, तो पांच साइज़ बनाने तो इन्वेंट्री उतनी बनानी पड़ती है कि दो तीन महीना लास्ट करे, नहीं तो हर साइज़ में इन्वेंट्री कट हो जाएगी। इन्वेंट्री कट हो जाएगी तो फिर क्या है, वो एल्गोरिथम में माल नीचे चला जाएगा, because it will say कि यार ये रेवेन्यू पर पीएलपी नहीं डिलीवर कर रहा है, क्योंकि इसमें कस्टमर आ रहा है, क्लिक कर रहा है, बट चूंकि साइज़ अवेलेबल नहीं है उसको उस रियल स्टेट पे लॉस हो रहा है। तो आपको इन्वेंट्री भी दो तीन महीने की मेंटेन करनी पड़ती है, साइजेस ज़्यादा होते हैं तो उसमें थोड़ी थोड़ी इन्वेंट्री ज़्यादा, तो दो तीन महीने की इन्वेंट्री वो हो गई, राइट। तो पाँच छः महीना तो एक डिफ़ॉल्ट साइकिल है। अब इसमें थोड़ा बहुत आपको पीछे क्रेडिट मिल जाता है, तो भी तीन चार महीने की वर्किंग कैपिटल आपकी लगती लगती है। अब अगर आप डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस से हो तो, अदरवाइज अगर आप वाइट लेबलिंग करा रहे हो, वेंडर से जाके खरीद रहे हो, तो आप साठ दिन की उधारी में खरीदोगे, नब्बे दिन में बेच दोगे, तीस दिन का वर्किंग कैपिटल चाहिए, वो एक अलग चीज़ है। बट उसमें फिर you know that's a different ball game altogether, that's not D to C, I don't call it D to C.
पर अमेरिका में बहुत होता है ना वाइट लेबलिंग, बहुत, मतलब four member teams running million dollar businesses.
हाँ हाँ, इंडिया में भी होता है, most of the brands are that only ना, मैन्युफैक्चरर तो कोई और ही है, right. At least I can say कि मेरा नब्बे परसेंट माल इंडिया में ही बनता है, नब्बे परसेंट रॉ मटेरियल भी इंडिया का है। ये छोटे छोटे मेरा जो इकोसिस्टम है एंटरप्रेन्योर्स का, यही बनाते हैं, राइट। तो हमने ना, हम, हमने एक चीज़ और करी यार इस जर्नी में, जो मैं बीच में बोलूँगा कि हमने उनका साथ नहीं छोड़ा कभी, वही हमारी मेन स्ट्रेंथ है, राइट। पाँच सात दस परसेंट बिजनेस जब बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ है, कुछ ऐसा है कि यार यहाँ पर नहीं हो पा रहा है, तो वो हमें आउटसोर्स करना पड़ता है। कोई ऐसा प्रोडक्ट है टेक्निकली जो हम, हम टेक्निकली बहुत ज़्यादा नहीं उसको, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर पा रहे, वो हम खरीद के लेते हैं, राइट। बाकी नब्बे परसेंट माल खुद का बनाते हैं, इंडिया के रॉ मटेरियल से, इंडिया में you know नाम में ही इंडियन गराज है, राइट। तो सबसे पहले वो है। तो हमने एक चीज़ और करी इस पूरे जर्नी में जो मैं आपको बताऊंगा कि एक का भी साथ नहीं छोड़ा।
सबको साथ में लेके ही चले। हम बड़े हो गए तो ऐसा नहीं कि हमने जाके और फिर you know बड़ा मैन्युफैक्चरर ये वो, यही हमारी फैमिली बन गए, यही हमारे स्ट्रेंथ, पिलर ऑफ स्ट्रेंथ बन गए, यही हमारा इकोसिस्टम बन गया। But I think the original point that I was trying to make is के पैसा ऐसा है कि वर्किंग कैपिटल बहुत चाहिए। अगर आप डायरेक्ट, अगर आप pure D to C brand हो तो वर्किंग कैपिटल बहुत चाहिए। तो क्या होता है कि जब आपका you know when you are growing तो नीड्स बहुत, वर्किंग कैपिटल की नीड्स बढ़ जाती है। और एक पॉइंट ऑफ टाइम पे ना, जैसे मैं जब हमारा देखो 2020 में जब कोविड आया तो मेरे ब्रांड का टर्नओवर कुछ 20 करोड़ था। 2021-22 में वो टर्नओवर हुआ 100 करोड़, जीएमवी की बात कर रहा हूँ मैं, नॉट टर्नओवर, सॉरी, जीएमवी 100 करोड़। 2022-23 में हमने किया 300 करोड़ और 2023-24 में हमने किया 400 करोड़, राइट। अब जब आप इतनी रैपिडली ग्रो कर रहे हो ना, 20 करोड़ के धंधे में 4 लोगों की ऑफिस में टीम थी, एक छोटा सा ऑफिस था उसमें काम हो जाता था, एक छोटी सी वेयर हाउस की फैसिलिटी थी जो ऑफिस के नीचे ही थी, 3000 स्क्वायर फीट का ऑफिस, 3000 स्क्वायर फीट का वेयर हाउस। उसमें भी क्या है, हम थोड़ी जगह, थोड़ी थोड़ी जगह निकाल के उसमें भी एक हमने दो तीन पंद्रह बीस मने फैक्ट मशीन्स डाल रखी थी जिसमें हम सैम्पलिंग वैम्पलिंग करते थे। बट जब आप इतनी रैपिडली ग्रो करते हो ना तो फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट में, फिक्स्ड एसेट में आपका इन्वेस्टमेंट जाता है, वर्किंग कैपिटल आपको फास्टर चाहिए, थोड़े बहुत लोग भी आपको हायर करना पड़ता है। तब तो मैं ही एच आर, you know, मेरा, मेरा फाइनेंस टीम में एक लड़का था यंग 25 साल का, वो ही एच आर, मतलब वो ही मैंने ये भी वही देख रहा है, चार चीज़ें मैं ही देख रहा हूँ, एक दो ही डिज़ाइनर्स हैं, राइट। तो उसमें आपको फिर जब आप टीम बिल्ड करना चालू करते हो तो आप एक फेज पर ऐसा आते हो कि टीम में भी पैसा जा रहा है, फिक्स्ड एसेट में भी पैसा जा रहा है, इन्वेंट्री में भी पैसा जा रहा है, क्योंकि एडिशनल इन्वेंट्री बनानी है और फास्टर बनानी है। हमने क्योंकि ये छोटा इकोसिस्टम क्रिएट था, क्रिएट किया था, इनको भी सपोर्ट देना पड़ रहा है कि भाई तुम भी मशीन बढ़ाओ, तो वहाँ पे भी पैसा लग रहा है। तो एक लेवल वो आ गया था। और अब एक चीज़ ये भी लग रही थी कि यार अब थोड़ा बहुत स्पेंड भी करेंगे, थोड़ी अवेयरनेस भी ब्रांड की बढ़ाएंगे, तो वो अवेयरनेस बढ़ाने के लिए भी पैसा चाहिए था। तो धंधा मैंने बनाया इसलिए नहीं कि मुझे कभी पता था यार, उस ज़माने में तो पी और वीसी पता नहीं थे मुझे, ऑनेस्टली बोलता हूँ मैं, राइट। पी वीसी मेरे को तो ये था कि घर वालों ने पैसा नहीं दिया, कौन देने वाला है। जब बैंक को जाके पूछा, बैंक ने बोला कोलेटरल लेके आओ। मैं बोला मेरे पास कोलेटरल होती तो थोड़ी आपके पास आता मैं लोन मांगने। <laughs> तो बोले तुम्हारे पापा का घर तो होगा। मैंने कहा वो तो उन्होंने खुद ही लगा रखा है अपने धंधे के लिए, राइट। मैंने कहा वो तो he is himself given that as a collateral, तो मैं कहाँ से लेके आऊँ और किससे मांगने जाऊँ और कौन देने वाला है। बैंक मैनेजर को मिन्नतें करी, किसी ने C G T M S C scheme के बारे में बताया था कि भाई इससे आपको बिना कोलैटरल के लोन मिल, मिल सकता है। जयवंत राव करके कैनरा बैंक के बैंक मैनेजर थे, मुझे आज भी नाम याद है और मैं आज भी बहुत ग्रेटफुल हूँ। तो उन्होंने मुझे बोला देख बेटा मैं मेरी रिस्क पे पैसा दे रहा हूँ, ये पैसा अगर वापस नहीं आया ना तो मेरे नाम पे लाचना है।
तो तू पैसा बहुत संभाल के दे तो रहा हूँ मैं, और CGTMSE में he was suppose to give also, but क्या रिस्क तो उनके ऊपर आती है कहीं ना कहीं, उसमें कुछ फंड गवर्नमेंट गारंटी करता है बट कुछ फंड बैंक को गारंटी करना पड़ता है। ऐसी कोई स्कीम है जिसमें collateral free small and medium enterprises को लोन मिल जाता है, राइट। तो तब थोड़ी ये सोच के बनाया था कि यार यहाँ से चालू करेंगे, फिर हमको तो बनाना है, बना के बेच देना है, वैल्यूएशन लेके आनी है, उसके लिए धंधा नहीं बनाना चाहिए। धंधा प्योर धंधे की तरह बनाओ, जब पैसे की ज़रूरत पड़ेगी तो पैसा भी रेस करो, पब्लिक जाने की ज़रूरत पड़ेगी पब्लिक भी जाओ, राइट। बट बहुत हार्ड डिसीजन है जब आपको आपके बच्चे को को पेरेंट करना पड़ता है। इट्स नॉट ईजी. ये आज तक आपका बच्चा था, राइट। इसकी एक एक ईंट, इसका एक एक इंसान आपके साथ में जुड़ा हुआ था, आपने लगाया था, आपने बनाया था। अब सडनली कोई आके उसको को पेरेंट करने वाला है, वो भी उसके अंदर अपने इनपुट देने वाला है, वो ईजी नहीं है। सबको लगता है पैसा आ गया जिंदगी बन गई, ऐसा कुछ नहीं होता है। मेरे पास में पैसा आया, मैं जैसे रात को घर जाके सोता हूँ वैसे ही सोया। कंपनी में भी पैसा आया, मैंने अगले दिन कोई फैंसी स्पेंडिंग कंपनी में नहीं करी। मैंने अपनी टीम को बोला कि बोला देखो अपने ऊपर ट्रस्ट करके किसी ने पैसा दिया है, अपनी वॉर चेस्ट क्रिएट हो गई है, अब डबल जाना है। और 1500 करोड़ की जीएमवी का नंबर लिख दिया बोर्ड पर और साइन करा लिया पूरी टॉप टीम से कि भैया ये नंबर अचीव करके देना है, किसी ने अपने ऊपर ट्रस्ट करके पैसा दिया है। तो पैसा उठाना भी कोई ऐसा नहीं है। और ऑब्वियसली जिसने इन्वेस्ट किया वो भी रिटर्न के लिए इन्वेस्ट कर रहा है ना, आपके ट्रस्ट पे इन्वेस्ट कर रहा है। तो figure it out during your way, right? What I am saying is build right.
बहुत सारे टेंजेंशियल सवाल हैं, पर मैं ये भी जानता हूँ कि अ, बहुत सारे लिसनर्स एक बिगिनर्स माइंडसेट से भी इस podcast को देख रहे हैं, इसलिए आई थिंक कि अब हमें podcast की मेन सेक्शन की शुरुआत करनी चाहिए, which is practical game plan. मैं मानता हूँ कि बहुत सारे लोगों को भारत में fashion brands, apparel brand start करने, अ, पर उन्हें मेंटरिंग चाहिए आप जैसे लोगों से।
Hmm.
अ, आप खुद बिजी हो, आप इतने सारे लोगों को साथ में मेंटरिंग नहीं दोगे, तो treat this like that mentoring session. बहुत सारे लिसनर्स कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, अ, आजकल स्ट्रीट स्टाइल की बहुत बड़ी एक वेव चल रही है, बहुतों को स्ट्रीट स्टाइल ब्रांड स्टार्ट करने, अ, तो keep 2024 Gen Z context in mind also, क्योंकि मेरे ख्याल से Gen Z is creating for Gen Z here.
Correct.
तो आप कॉलेज स्टूडेंट्स को एड्रेस कैसे करोगे at the start? What is the first step? क्योंकि मुझे याद है जब मैंने भी खुद सोचा कि यार मैं एंटरप्रेन्योरशिप करूंगा लाइफ में, मेरा पहला थॉट ये, ये था कि Clothing brand स्टार्ट करेंगे। बहुत कॉमन आइडिया होता है।
हाँ, no entry no exit barrier, low entry low exit barrier I would say actually, कि इतना लो है एंट्री और एग्जिट बैरियर कि you know the first thing that comes to anybody's mind is कि मैं अपैरल ब्रांड स्टार्ट कर लेता हूँ।
Okay, ओके।
मैं भी वहीं से चालू हुआ था। तो my first point would be कि it looks very fancy, right, कि अरे क्या है, ब्रांड बना देंगे, चालू कर देंगे। Must start your journey from a doorman, rise up to a chairman, right, work in a company, take experience, deliver in a secured environment. पहले इंटरप्रेनर बनो, उस कंपनी के लिए कुछ ऐसा काम करके दिखाओ, उस कंपनी में कुछ ऐसा परफॉर्म करके दिखाओ कि यार हाँ, ये एक पर्टिकुलर सेगमेंट एक कंपनी का मैं हैंडल कर पाया या कर रहा हूँ।
तो अगर फैशन ब्रांड स्टार्ट करना है, Clothing brand स्टार्ट करना है, कौन से कंपनीज को टारगेट करना चाहिए? <laughs>
बहुत सारी कंपनीज हैं, I mean you can, and there are brands that you can target, there are manufacturers that you can target, कहीं से भी चालू कर सकते हो, राइट। ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है कि ये एनालिसिस नहीं करना चाहिए कि, अ, कहाँ से चालू करूँ। मेरे को मतलब my, my personal feeling is बहुत ज़्यादा एनालिसिस में पैरालिसिस हो जाता है।
हम्म।
तो कहीं से भी चालू कर लो, किसी भी कंपनी से, राइट। इंडियन गराज से चालू कर लो, no problem, you know there is absolutely no problem, most invited, right. But घिसाई होगी ज़बरदस्त। यहाँ पर हमारे यहाँ पर आज कोई इंटर्न आता है, हमारी पहली शर्त ये होती है कि भाई काम करना पड़ेगा, राइट, और अपने आप को प्रूफ करना पड़ेगा, परफॉर्म करना पड़ेगा। बहुत सारे नोन लोग हैं जो आज फ़ोन करते हैं और बोलते हैं कि यार you know I am sending my son, I am sending my daughter. मैं उनसे एक ही चीज़ पूछता हूँ, if they know मी, मैं ये पूछता हूँ भाई मैंने रियली में ट्रेन करना है या वो तीन चार महीने काटने हैं लाइफ के, दोनों तरह का प्रोग्राम करा जा सकता है, राइट। और अगर रियली में ट्रेन करना है तो घिसाई होगी, नौ से नौ काम भी करना पड़ेगा, राइट, डिलीवर भी करना पड़ेगा। तो वैसी सिचुएशन से जब आप डील करते हो तब आपको एक्सपीरियंस आता है रियल टाइम। जो मैंने आपको बोला ना कि मारवाड़ी बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन एक अलग ही यूनिवर्सिटी है, राइट।
चाइना जाने की
एमबीए हमारे लिए is practical experience, and the Marwari way of doing things is very very different from you know how anybody else does it, right. वहाँ पर प्रैक्टिकलिटी पे छोड़ दिया जाता है कि यार फिगर आउट कर लो। तो पहले ऐसी किसी जगह काम करो जहाँ पे अच्छे से यू नो तुम्हें सिखाया जा रहा है, घिसाई हो रही है बराबर, राइट, तभी समझ में आएगा कि आटे दाल का भाव क्या है। हमारे घर में एक चीज़ और बोलते हैं कि बेटा जब बाहर निकलोगे तो पता चलेगा कि आटे दाल का भाव क्या है। उसके बाद में जो मैंने इससे you know एक चीज़ और सीखी है कि स्टार्ट राइट, बिल्ड राइट। जिस दिन तुम्हारा टाइम आए उस दिन तुम्हारी कैपेबिलिटी होनी चाहिए। प्रोसेस सिस्टम पहले दिन कंपनी में ऐसे डालो कि जिस दिन वो गैप मिल जाए। मैंने तीस करोड़ से तीन सौ करोड़ का धंधा बनाया तीन साल में, सोलह लोगों की टीम से पाँच सौ लोगों की टीम बनाई तीन साल में, बट उसका बेस बनाया दस साल में। तो इमारत की नींव सबसे मजबूत होनी चाहिए, वो नींव बनाने में टाइम जाएगा, जल्दी मत करो, राइट। और फिर तुम्हारा टाइम आएगा, और जब टाइम आए, राइट, तब खींच दो।
बेसिक रूल्स क्या होते हैं बेस के लिए?
पहले दिन से system, process, your business plan, the people you hire, you should surround yourself with a team who is as hungry as you are, नहीं तो लंका लग जाएगी, गारंटीड लंका लगेगी। मतलब सौ इंटरव्यू होते हैं उसके बाद में एक इंसान सिलेक्ट होता है हमारे यहाँ पे, क्योंकि जिसको कुछ कर गुजरना है ना, जिसके अंदर आ गया कि यार ज़रूरी नहीं है कि धंधा मेरा हो, ज़रूरी ये है कि मुझे चांस दिया जाए परफॉर्म करने का, वही इंसान तुम्हारी टीम में होना चाहिए, राइट। तो वैसे लोग ढूंढने पड़ेंगे। और इनिशियली जब आप बिजनेस बनाने जाओगे, कोई भी कॉलेज का आज ग्रेजुएट बिजनेस बनाने जाएगा, बहुत फैंसी लगता है, मैं आदमी हायर कर लूँगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कुछ भी होता नहीं है। आदमी क्यों काम करेगा तुम्हारे साथ, वो तो जवाब दो पहले। Why would somebody leave? हमको लगता है बहुत सारी स्टोरी सुन के आपको अपने आप को एक टाइम पर सप्लायर को बेचना पड़ेगा कि भाई मुझे क्रेडिट दे दे, एम्प्लॉय या आपके टीम मेंबर को आपको कन्विंस करे, करना पड़ेगा मेरा विजन ये है, मेरे साथ आके काम कर ले, राइट, छोड़ के मत जा। आप उसको एम्यूनिटीज़ नहीं दे पाओगे बहुत ज़्यादा, तो उसकी सेटिस्फैक्शन कहाँ से निकल के आएगी, राइट। और इतना टाइम लगता है ये सब बिल्ड करने के लिए, उतने टाइम पीरियड में उस चीज़ को हैंडल करना। बट हाँ, ऐसा नहीं है कि आपने वो लोग चुन लिए जो आपके साथ में काम ही नहीं कर पाए या जिनका खुद का कोई गोल नहीं है। लोग आपको वही चुनने हैं जो आपके टारगेट से अलाइंड है, जो खुद भूखे हैं परफॉर्मेंस के, राइट, उनको कुछ करना है लाइफ में, वो बहुत ज़रूरी है।
Mostly clothing entrepreneurs in college T shirt business start करते हैं और आजकल स्ट्रीट स्टाइल के बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। करेक्ट गेम प्लान 2024 पर्सपेक्टिव से?
Correct and incorrect both, right? Street style is a percentage of the market, right? It is not the entire market. तो आप किस स्केल पे खेलना चाहते हो वो इंपॉर्टेंट है। If you want to specialize say in a you know street wear, and if that is your game और आपको स्केल भी वहीं तक लेके जाना है, then a good game plan. But I think businesses should always be looked at holistically, right?
स्ट्रीट स्टाइल का मार्केट बहुत बड़ा है। One out of three shoppers today are Gen Z, right? But not all Gen Zs are also buying street style ना। Street style is one part of the game.
Main market किस चीज़ का है अकॉर्डिंग टू यू आज भारत में?
I mean, apparel में fast fashion is something that has taken over. Fast fashion का एक सेगमेंट स्ट्रीट स्टाइल है, कैजुअल है। There are then there are lot of other things. There is core, there is formal. Formal बिकना बंद नहीं हो गया। If you look at Indian Garage today and the way we position our brand, right, आपको ज़ारा वाली ही फील आएगी, सब कुछ मिलता है। आप ज़ारा में जाओ, आपको स्ट्रीट स्टाइल भी मिलेगा, आपको स्लिम फिट नॉर्मल डेनिम भी मिलेगा, आपको ब्लेजर भी मिलेगा, आपको सूट भी मिलेगा, आपको you know waste भी मिलेगा, राइट, आपको सब कुछ मिलेगा।
तो अगर ये करना, अगर एक्चुअली इंडियन ज़ारा बनाना तो फिर एज अ बिगिनर स्टेप्स क्या होने चाहिए?
हाँ, एज अ बिगिनर स्टेप होना चाहिए कि मतलब स्टार्ट कर दो बस। मुझे तो ये लगता है कि as a beginner beginner if you ask me के स्टेप क्या होना चाहिए, तो मार्केट स्टडी सबसे पहला। Try to understand where the market is. If you want to make a Indian Zara, you know you must understand कि मैं किसको माइंड में रखते हुए इंडियन ज़ारा बना रहा हूँ। इंडिया में ज़ारा की डेफिनेशन अलग है, बाहर अलग है। तो इंडियन कंटेक्स्ट में पहले उसको फिट करो और उसके बाद में प्रोडक्ट बनाने के लिए जब आप चालू करोगे तो ऑटोमेटिकली फीडबैक आता रहेगा, उससे सीखते जाओ और सीख के उसको इम्प्लीमेंट करते जाओ। कॉन्टेक्स्ट समझना बहुत ज़रूरी है। कॉपी पेस्ट करना एक तरीका है कि यार मेरे को इंडियन ज़ारा बनाना है, मैं ज़ारा में गया, उसकी रेंज देखी, वैसे का वैसा रिसर्च किया और उसको उतार दिया। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो चलने वाला है। कोरियन स्ट्रीट स्टाइल इंडिया में बहुत अलग तरीके से परसीव हुआ है, चल रहा है इंडिया में, बिक रहा है, you know हमारे पास में एक पूरी रेंज है कोरियन स्ट्रीट स्टाइल की, but not exactly how they are doing it there. There is a Indian version to it, there is a Indian customer acceptability to it.
Generally speaking, like दस साल पहले जब मैं कॉलेज में था, टाइट टी शर्ट्स हर कोई पहनता था, ठीक है, ओवर टाइम फिट्स लूज हो चुके हैं।
Hmm.
फैशन में ट्रेंड्स बदलते रहते हैं, बट जनरली हमारे देश के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो is there some standard Indian habits when it comes to fashion कि कुछ प्रिडिक्टेबल चीज़ें होती हैं?
हमारे इसमें पेनिट्रेट करने में टाइम लग जाता है। उसका रीज़न ये है कि पेनिट्रेट तो होता है क्योंकि सबके पास में सेम अमाउंट ऑफ इन्फॉर्मेशन है, बट उसका रीज़न ये है कि सप्लाई चेन उतनी रोबस्ट नहीं है। क्योंकि अगर जैसे लूज फिट इन आया तो उतनी बड़ी लूज फिट की वापस सप्लाई चेन जब तक क्रिएट होके हर आदमी तक पहुंचती है तब तक साल भर निकल ही जाता है,
हम्म, ओके।
राइट। तो साल डेढ़ साल लग जाता है। आदमी परसीव करता है, एक छोटी कैप्सूल बनाता है, माइक्रो कैप्सूल बनाता है पहले, वो माइक्रो कैप्सूल को स्टडी करके देखता है यार is it converting to a macro trend. फिर वो मैक्रो ट्रेंड अगर बन रहा है तब वो उसको पेनिट्रेट करके उस पर डबल डाउन करना चालू करता है।
पर ये जो लूज कपड़ों की ट्रेंड आई है, जो मैं भी पहन रहा हूँ अभी, जो आप भी टेक्निकली पहन रहे हो, आ, ये एक डेकेड लॉन्ग ट्रेंड है।
हम्म, हाँ, यस, मैंने अभी बैगी डेनिम पहना है And loose oversize T shirt पहना हुआ है, right.
जी।
It's more of a relax fit, not oversize.
hmm.
आगे जो मैं देख रहा हूँ तो वापस से फोरकास्ट सुपर स्किनी का आ रहा है।
ओह गॉड, <laughs> टाइट कपड़े।
<laughs> अगर, हाँ, अगेन मैंने साल दो साल में आप देखोगे तो वापस से एक माइक्रो कैप्सूल अभी ऑलरेडी सुपर स्किनी का आना चालू हो गया है, राइट।
पता है, अम, मेरी शुरुआत ना hindi कंटेंट में हुई थी एज फैशन भैया, यानी कि हम सिखाते थे लोगों को फैशन टिप्स।
हाँ,
<laughs> और, अ, आई रिमेंबर इसकी शुरुआत हुई थी 2018 में, तब it was all about tight clothes.
अभी ओल्ड मनी बहुत इन आ रहा है।
हाँ,
ओल्ड मनी माने, माने you know what our grandfathers used to wear, वो टाइप का फिट, right, and textured clothing, crocheted, you know, knitted and all of that is really in.
ये textured clothing।
तो आप जैसे हम हमारे ब्रांड में पहले इन सबका एक छोटा कैप्सूल डालते हैं, ट्रायल करते हैं, उसकी अब्जॉर्बिलिटी देखते हैं, कितना अब्जॉर्ब हो रहा है, क्या फीडबैक आ रहा है। तो इंडिया में एक चीज़ है कि उसको पेनिट्रेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। हमारे कंज्यूमर बेस बहुत लार्ज है, तो उसकी सप्लाई चेन बनने में ही थोड़ा सा समय खर्च हो जाता है। बट कोई भी फैशन uh, ना अंदर आता है ना बाहर जाता है, एवरीथिंग स्टेज। ऐसा नहीं होगा कि दस साल बाद लूज क्लोथिंग होगी ही नहीं या अगले तीन चार साल में वापस स्लिम फिट अंदर नहीं आएगा। ये तो क्या है कि आप आज बोल रहे हो दो साल बाद वापस मिलेंगे तो आप खुद भी स्लिम पहन के बैठे होगे, right.
हम्म।
Like it's just perception, ये चेंज होता ही रहेगा ना, तो फिर लोग खरीदेंगे क्यों?
तो
<laughs> मतलब चेंज नहीं करेंगे तो लोग खरीदेंगे क्यों, राइट?
यू नो, अगर किसी ने मुझे 1 करोड़ रुपए कल दिए और बोला कि you have to start a fashion brand, तो personally I would start by selling basics.
हाँ,
I would probably start knitted white T shirts, knitted black T shirts.
see that's not, I would say not a very big gap. बहुत स्ट्रक्चर्ड टी शर्ट्स अवेलेबल है, राइट। आपको डिफ्रेंशिएशन लेके आना है तो जैसे यू नो एक ज़माने में इंडियन बॉडी टाइप के लिए एक ब्रांड होता था कलर प्लस,
Hmm. <laughs>
राइट। तो उन्होंने गैप कहाँ पे ढूंढा कि हम इंडियन बॉडी टाइप के हिसाब से फिट्स बनाएंगे, जो फोर्टी, फोर्टी फाइव, यू नो, जब आदमी की इंडिया में थोड़ी सी, थोड़ी सी तोंद आ जाती है, थोड़ा यू नो पीछे लव हैंडल्स आ जाते हैं, उसके लिए हम फिट बनाएंगे।
तोंद,
तो
थोड़ा सा फ्लेयर्ड आउट।
हाँ, मतलब वो फिट में उनका एक बेसिक ये था कि यार ये एक गैप है, तो गैप ऐसा आइडेंटिफाई करना पड़ेगा जो कि पाथ ब्रेकिंग है। जैसे आ, हमने गैप आइडेंटिफाई किया कि ब्रांडेड प्रोसेस लेके बेस्ट वैल्यू कैसे क्रिएट कर सकते हैं फैशन की। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, मैं आई टेल यू। तो जब हम, हम ऑफलाइन करते थे, मैंने आपको बताया length and breadth of India हमने ट्रैवल किया, तो उसमें मुझे ये लगता था कि यार एक सीज़न दो सीज़न रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिला, छः सात स्टेट में डिस्ट्रीब्यूटर भी बन गए, रिटेलर्स से फीडबैक भी बहुत सीखा, ट्रैवल भी बहुत कर लिया, महीने के पंद्रह दिन बीस दिन ट्रैवल कर रहे हैं, you know जैसे यूपी की अगर मैं बात करूँ तो नोएडा से गाड़ी ली या बस ली, मथुरा गए, मथुरा में किसी को सैंपल दिखाया, वहाँ से फिर आगरा गए, आगरा से फिर फिरोज़ाबाद गए, वहाँ से कानपुर गए, लखनऊ गए, ऐसे length and breadth of UP travel किया। Similarly MP, similarly Rajasthan, right. जब मैं मैंने ये दो तीन साल किया, अच्छा रिसेप्शन भी आया, बट मुझे लगा कि यार मुझे जो लाइफ में दो तीन सौ चार सौ करोड़ करना है वो तो ऐसे होने वाला नहीं है, बीस पच्चीस साल लग जाएंगे, क्योंकि जब रिटेलर भी क्या है थोड़ा छोटा ट्राई करता है, फिर उसको रिस्पॉन्स आता है तो रिपीट करता है, उसके ऑलरेडी कुछ सेट ब्रांड्स होते हैं, तो बहुत स्लोली स्लोली आपका रिसेप्शन बढ़ता है, बहुत स्लोली स्लोली क्वांटम बढ़ता है। तो पहले सीज़न में गया था तो छः हज़ार पीस की बुकिंग लेके आया था, आज मैं छः हज़ार पीस पूरे सीज़न की बुकिंग लेके आया था, आज मैं छः लाख पीस सात लाख पीस महीने का बेचता हूँ। तो मुझे लगा यार ये थोड़ा मैंने टाइम ज़्यादा लग जाएगा, तभी ये डी टू सी की स्टोरी इंडिया में, तब मार्केट प्लेसेस ही डी टू सी थे, डी टू सी की स्टोरी ग्रो हो रही थी। तो मैं डी टू सी ऑलरेडी हम दो हज़ार दस से कर रहे थे, लेकिन उतना दोनों चैनल साथ में चला रहे थे, राइट, ऑफलाइन ऑनलाइन। तो मैं गया वापस, मैंने major majority of the good market places से मैंने बोला यार अब मुझे मतलब और थोड़ा कैजुअल पे फोकस करना है, तो क्या फोकस, मतलब आप थोड़ा, तो आप थोड़ा मतलब हेल्प करो, ग्रो करो, ब्रांड तो ऑलरेडी आपके पास में है। बोले यार अभी पार्टी ओवर हो गई, अभी बहुत सारे ब्रांड आ गए मार्केट प्लेस में, और इतने ब्रांड आ गए कि अभी आपको you will have to make your own way. अब मैंने पहले उस समय ना क्रंच थी सप्लाई की, जब D to C initially e commerce India में चालू भी हुआ था ना, बहुत लोगों को समझ नहीं आता था कैटलॉगिंग कैसे करनी है, लिस्टिंग कैसे करनी है, ये लोगों को समझ नहीं आता था। हमने वो उस टाइम पे क्रैक कर लिया था कि फोटोशूट कैसे कराना है, लिस्टिंग कैसे करानी है, the first initial days I am talking about. तो वो वो स्किल सेट तो ऑलरेडी हमने, क्योंकि प्रैक्टिकली धंधा स्टैब्लिश किया था, वो हमने ऑलरेडी स्टैब्लिश किया हुआ था। तो जब उनके पास में वापस गए कि यार ये सब तो हमारा सीखा हुआ है, हमको थोड़ी हेल्प करोगे तो हम बढ़ जाएंगे आगे। बोले नहीं नहीं अब तो इतने ब्रांड आ गए, सबने क्रैक कर लिया है, अभी तो सबको पता है, सप्लाई भी आ रही है, उनके खुद के कुछ प्राइवेट लेबल भी बन चुके थे, तो यार गैप किधर है। तो ये जो आपने अभी बोला ना, तो मैं हर हफ्ते बायर को मैसेज डालूँ, सर कुछ बताओ, कुछ मैंने मैं क्या कर सकता हूँ, कुछ ऐसा प्रोडक्ट बताओ। मैं बायर की टिप को शेयर मार्केट की टिप की तरह लेता था। तो एक दिन तीन चार छः महीने फॉलो अप करने के बाद में, क्योंकि मेरा ये था कि अगर मैंने प्रोडक्ट गैप नहीं फुलफिल करी किसी मार्केट प्लेस की तो they will have no interest in me, ऐसा तो मैं you know they will say के, तो बहुत परसुएशन के बाद में एक हमारे बायर ने फ़ोन करके बोला यार तेरे पास बाइकर जैकेट है क्या?
बोला यार ये नई नई आइटम कहाँ से बता रहा है? बोला हाँ मैं, मेरे लिए तो इट वॉज़ लाइक कि अब मर, मैंने ऑलमोस्ट मरने वाला समय था, क्योंकि अब ना मैंने ऑफलाइन में टाइम बहुत लंबा दिख रहा था, तो वहाँ से कुछ होने वाला था नहीं। ई कॉमर्स में बोल रहे थे भाई लेट हो गए, तो मैं तो प्रोडक्ट गैप ही ढूंढ रहा ढूंढ रहा था कि यार मिल जाए। तो उसकी वो एक टिप मेरे लिए शेयर मार्केट की टिप की तरह थी। अब मेरे पास में वो प्रोडक्ट था नहीं, मैं बोला यार हाँ हाँ है, बना देंगे, ये भी बना देंगे, समझ लेंगे क्या है, तो बहुत कॉन्फिडेंटली हाँ बोल दिया। उसी समय मैंने फिर हमने फैक्ट्रीज में बैठे, पीयू पीयू जैकेट, हमें बाइक का जैकेट बनाना था, उसकी सोर्सिंग करी, कहीं ना कहीं से उसको ढूंढ के लेके आए, प्रोडक्ट बनाया, उनको डिलीवर करा, वो प्रोडक्ट क्लिक हो गया, क्योंकि पूरी Website के ऊपर विंटर का विंटर जैकेट्स बिक रहे थे, बट एक पर्टिकुलर कस्टमर था जो पीयू जैकेट ढूंढ रहा था, जो मार्केट का खाली दो तीन चार परसेंट कस्टमर था, बट वो दो तीन चार परसेंट में हम हंड्रेड परसेंट बन गए, हमने वो गैप सॉल्व किया। तो प्रोडक्ट गैप आपको जो आप जो ढूंढ रहे हो वो इसमें नहीं है। प्रोडक्ट गैप आपको पता चलेगी जब आप you know you talk to these portals, आप you know you talk to multiple market places, they will tell you what the consumer is searching and not able to get. उस समय एक चीज़ और रियलाइज हुई, फिर उन्होंने बोला यार कलर चीनो चल रहे थे उस समय, यू आई मीन आपको ध्यान होगा शायद, I don't know, 2000, हाँ उस समय ना रेड येलो हर कलर का चीनो चल रहा था।
2016
फिर से फ़ोन आया, अरे कलर चीनो है क्या तेरे पास? <laughs> मैं बोला हाँ हाँ बिल्कुल है। मतलब उस समय फास्ट फैशन समझ में आया कि गैप मिले, और अगर तुम प्रोडक्ट कंपनी हो और अगर सप्लाई चेन तुम्हारे कंट्रोल में है तो गैप आज मैं आपको नहीं बता सकता हूँ गैप क्या है until I go to the market places, I understand. मैं मेरी Website पे सर्च टर्म्स देखूंगा कि यार क्या सर्च टर्म में आदमी सबसे ज़्यादा वापस जा रहा है। छः महीने पहले वो हालत कार्गो की थी, कार्गो हर आदमी कार्गो ढूंढ रहा है और हर आदमी कार्गो पहन रहा है।
हम्म
हमने डबल डाउन किया, प्रोडक्शन लाख पीस दो लाख पीस तक लेके चले गए कार्गो का, राइट। तो वो जब गैप ऐसे नहीं डिफाइन होती है कि मैंने क्या देखा, गैप डिफाइन होती है कंज्यूमर ने क्या ढूंढा।
गैप ढूंढो, बॉल मारो।
हाँ, और उस समय अगर आप एक प्रोडक्ट कंपनी हो तब आप माने उसको इनकैश कर सकते हो।
यहाँ ना जो आपकी 10 साल की घिसाई हुई थी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में टेक्निकल सीख कर, that's what came to use.
Absolutely.
Okay,
बच्चों को एडवाइस ये है, या जो भी you know young guys who want to get into say fashion, कि अपने साथ में पूरा इकोसिस्टम चलाओ एंटरप्रेन्योर्स का। Within the company there should be entrepreneurship model, outside the company there should be an entrepreneurship model. जोड़ते जाओ,
ओके, एक कॉलेज स्टूडेंट के लिए first of all thank you, हमने बहुत क्यूज दे दिए कि fill the gap in the market, that's the main thing.
Gap पता लगाओ। तुम्हारी जो परसेप्शन है गैप की, उसको गैप मत समझो कि मुझे एक ब्लैक डेनिम नहीं मिली वो गैप नहीं हो सकती।
कंज्यूमर सर्च क्या कर रहा है, और आज तो टूल्स अवेलेबल है। हमें तो जब when we started back then कोई टूल नहीं था।
पर एक फिर टाइम फ्रेम भी मिल जाती है ना, like within this time frame you have to execute.
हाँ, हंड्रेड परसेंट।
तो the actual game is figure out the execution का स्ट्रक्चर कि आप झट से क्लोथ कैसे बना पाओ।
हाँ हाँ, जो जितना पहले बनाएगा उसकी उतनी कम डेड इन्वेंट्री होगी, और जो जितना बाद में बनाएगा उसकी उतनी लगेगी। क्योंकि जब ओवर सप्लाई आ जाता है मार्केट में, तब क्या अभी समझो ये निटेड आपने जो पहना है, it's a you know beautiful flat knit shirt, अभी इसकी ओवर सप्लाई आने का टाइम आ गया है मार्केट में, तो आखिरी बंदा जो है वो मरेगा।
हम्म,
पहला बंदा जो है उसने अपने पैसे बना लिए, मैंने बना लिए।
Got it.
मैंने ये ट्रेंड छः महीने पहले लॉन्च करा, पीस टू पीस बेच दिया। अब मैं ये सोचता हूँ कि ठीक है, इसका एक वर्जन मैं कंटिन्यू करूँगा।
हमारे देश में मोस्टली क्लोथिंग ब्रांड्स मरते कैसे हैं? इसी वजह से, late, late action, delayed action.
Delayed action, lots and lots of competition. बहुत सिंपल एग्जाम्पल ये है कि एक फैक्ट्री आपने चालू करी, उसका नाम है प्रोडक्शन यूनिट, उसको बोलते हैं ना हम फैक्ट्री को बोलते हैं प्रोडक्शन यूनिट। मेरा एक जॉब वर्कर है, समझो वो एक्स में, एक्स रुपीज़ में, समझो अस्सी रुपये में, सौ रुपये में, जस्ट गिविंग वन एग्जाम्पल, सौ रुपये में शर्ट बनाता है। लेकिन अगर उस प्रोडक्शन यूनिट में कंटिन्यूसली सौ रुपये में शर्ट बनती रहेगी ना, वो दो रुपये कमा के भी करोड़पति बन जाएगा। हमारे यहाँ पर क्या होता है, हमारी माइंडसेट चलती है मेरे को इसके एक सौ बीस चाहिए, डेढ़ सौ चाहिए। वो डेढ़ सौ की होप में हम क्या है कि कभी भी कंसिस्टेंटली वर्क नहीं कर पाते। तो प्रोडक्शन यूनिट में जब प्रोडक्शन नहीं निकलेगा तो आप मरोगे। सबसे पहला प्रोडक्शन का मैंने आपको, दूसरा है जितना आपका सप्लाई चेन आप ओन नहीं करोगे तो आप हमेशा लेट रहोगे, तो जितना लेट रहोगे उतना आप मरोगे, राइट। और तीसरा है अगर आप बहुत सारी बार हम पहले ब्रांड बना देते हैं और फिर ब्रांड को चार्ज करने लगते हैं कंज्यूमर पे, हंड्रेड परसेंट मरोगे।
So I actually feel the practical angle, अगर आपको फैशन इंडस्ट्री एंटर करनी है तो start near the start of the supply chain and then build forward.
हाँ, Hundred percent.
तो पहले बैक एंड का कुछ बिजनेस स्टार्ट करो, मैन्युफैक्चरिंग का कुछ सीखो, ये वो।
ज़रूरी नहीं कि आप मैन्युफैक्चरिंग करो, राइट, आप कैप्टिव कैपेसिटी बना सकते हो, but captive capacity also is a responsibility.
क्या होती है captive capacity?
Captive capacity मतलब जो मैंने आपको बताया कि हमने बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स जोड़े जो खुद मतलब जो कहीं जॉब करते थे उनको खुद की फैक्ट्री डालनी थी, उनको हमने टेक्निकल असिस्टेंस दिया, फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया, उनको हमने ये बोला कि यार your forte is to produce, right, your forte is production, तुम खाली बैठ के प्रोडक्शन देखो, मार्केटिंग करेंगे हम, कपड़ा लाएंगे हम, इन्वेस्टमेंट करेंगे हम, तुम खाली तुम्हारा जो फोर्टे है उसके ऊपर फोकस करके माल बनाओ।
ओके।
So that is a partnership और अ कैप्टिव कैपेसिटी। उनको हमने बोला खर्चे तुम्हारे मिनिमल रखो, टेक्निकल असिस्टेंस की पूरी टीम हमने बनाई, क्योंकि वैसे भी ब्रांड हमारा है, हम चाहते क्वालिटी हम कंट्रोल करें, तो उनको वैसे वो खर्चा नहीं लेने दिया कि भाई टेक्निकल असिस्टेंस पूरा हम क्रिएट करेंगे, उसका एक इकोसिस्टम बनाया।
हम्म,
सबसे the oldest guy in my office is my technical manager and the youngest guy manages social media.
गौर।
तो वहां पर आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत है।
जो जो भी मैंने आज आपसे सीखा कि अगर एक क्लोथिंग का बिजनेस आप स्टार्ट कर रहे हो, शायद तीन या चार को फाउंडर्स की ज़रूरत है और वो तीन चार बंदे शायद मजबूत होने चाहिए and each person should pick up a domain and go very deep into that domain.
hmm. Absolutely, absolutely. And mentor, mentor बहुत ज़रूरी है।
And पैसे। <laughs>
पैसे तो सी जी टी एम एस सी से आ जाएंगे। <laughs> पैसे मतलब पैसा मुझे लगता है कि आ, सबसे ज़्यादा स्कैर्सिटी ऑफ मनी जो सिखा सकती है ना, वो इंसान को और कुछ नहीं सिखा सकता।
हम्म।
स्कैर्सिटी ऑफ मनी में जो हमने धंधा बनाया, आज उसी का नतीजा है कि इतने टॉपिक्स पे बात कर पा रहे हैं। One very important point is, धंधा बना लोगे, परसिस्टेंसी चाहिए, आ, पैसे की किल्लत है, पैसा over a period of time you know you have to figure out ways to arrange. तुम्हारे प्रोडक्ट में दम होगा, प्रोडक्ट जल्दी बिकेगा तो पैसा आ जाएगा। Don't forget the people on the way to your journey जिन्होंने तुम्हें वहाँ तक पहुँचाया। Always have a mentor if you can get somebody who is five years. मेरे लिए मेरे मामा है, right? He himself is running a fifteen hundred crore bootstrap, fifteen hundred crore G M V bootstrap D to C business. तो वो मेरे लिए you know he is he is like, वो बोलते हैं ना कि किसी एक को भगवान मान लो, तो मैंने उनको भगवान माना हुआ है कि भाई वो जो बोल देते हैं फिर वो मेरे लिए फुल स्टॉप हो जाता है। मतलब that is the kind of mentorship you should have कि यार बोल दिया ये फुल स्टॉप हो गया, इसके आगे फिर मैं भी आर्ग्यू नहीं करता हूँ, because you have to trust the decision and make a team, you know democratically make a team and give everybody the right to opinion, give everybody a chance to perform, uh, give everybody equal say in the business. From uh, हमारे ऑफिस में ऐसा है कि ऑफिस बॉय से लेकर और टॉप सीईओ तक के लिए गेट खुला है।
गौर।
सब कुछ होने के बाद में अपने आप को ऑपरेशन से जितना जल्दी फिर बाहर ले आओ जब धंधा बन जाए, वो बहुत ज़रूरी है। अगर फाउंडर ऑपरेशनल लेड हो गया ना तो वो धंधा नहीं बना पाएगा। मेरी लाइफ का सबसे बड़ा लर्निंग है कोविड में भले ही चार मेंबर की टीम थी, कुछ भी था, ये दस साल का सारांश जो मैंने एक वो रूम में बंद होके दो महीने स्ट्रैटेजाइज किया, क्योंकि जब मैं ऑफिस घुसता हूँ तो मैं खाली ऑपरेशनल बातों में इन्वॉल्व रहता हूँ। ये फैक्ट्री में प्रोडक्शन अटक गया, डिज़ाइन अटक गया, ये प्रोडक्ट का अप्रूवल अटक गया, Social Media की स्ट्रैटेजी क्या है, डी टू सी की स्ट्रैटेजी क्या है। आप एज अ फाउंडर जितनी जल्दी हो सके ऑपरेशन से बाहर निकलो।
तो आप, मैं मंडे टू फ्राइडे खाली ऑपरेशंस में बिजी रह जाऊँ, रह जाता हूँ, तो मैं सैटरडे संडे काम करता हूँ। सैटरडे संडे मैं खाली स्ट्रेटेजाइज करता हूँ, जो मैं कोविड में कर पाया और जिसके कारण वो हॉकी स्टिक ग्रोथ आई। कोविड में ऑपरेशन था ही नहीं हैंडल करने के लिए, घर में बैठे थे, राइट, और डीफोकस होना था।
हम्म।
तो डीफोकस अगर आपको होना है तो कैसे हो गए? तो मैंने तो कोविड में अपना गेट बंद करके खाली काम किया, खाली वो दस साल का सारांश निकाल के स्ट्रेटेजाइज किया। पूरी दुनिया जब फायर कर रही थी, ले ऑफ कर रही थी, मैं अकेला था जो हायर कर रहा था। मैं बोला यही अपॉर्चुनिटी है, अभी सब कुछ मिल सकता है जो चाहिए।
आपके सेल्स कैसे अफेक्ट हुए थे कोविड में? क्योंकि आई रिमेंबर हम फैशन कंटेंट बना रहे थे and we had stop making fashion content क्योंकि उसका डिमांड चला गया था।
तो हमने, हमने मास्क बनाए, हमने बॉक्सर बनाया, हाँ हमने बॉक्सर बनाया, हमने लाउंज पैंट बनाया जब ई कॉमर्स की डिलीवरी चालू हुई।
मास्क्स, ओके, वाह, घर के कपड़े।
हाँ,
<laughs> वाह।
एंटरप्रेन्योर क्या करेगा? मतलब कोविड में ऐसी स्थिति थी कि आखिरी अस्सी लाख रुपए, वो भी प्रॉफिट के नहीं, प्रॉफिट तो बहुत छोटा होता था क्योंकि धंधा ही बीस करोड़ का, पंद्रह करोड़ का धंधा था, तो क्या ही कमा लेते। लेकिन वो आखिरी अस्सी लाख भी मैंने तो कोविड में डाल दिए कि भाई और माल बनाओ, डेनिम बनाओ, लाउंज पैंट बनाओ, अगर दुनिया खत्म नहीं हुई तो कपड़ा पहनना थोड़ी छोड़ देंगे लोग।
हम्म, हम्म।
और उस समय सबसे सबसे बेस्ट रिसोर्सेज मिले मुझे उस समय, जिनको मैं शायद अफोर्ड नहीं कर पाता क्योंकि सब ले ऑफ कर रहे थे। सबसे सस्ते कपड़े मिले, सबसे बेस्ट जो मैं अपने कंज्यूमर को सर्विस कर पाया।
तो फिर प्रॉफिट्स भी बहुत ज़्यादा बूस्ट हुए। And then once the world came back to normal, back to the original game plan at a larger scale.
हाँ, तो कोविड में सबसे पहला जो मैंने आपको बताया, पहले तीन महीना, पहले तीन दिन ज़बरदस्त स्ट्रेस। मतलब चार लोग ऑफिस में थे, बारह लोग बैकएंड में थे, सोलह लोगों की सैलरी कैसे पे करूंगा, बैंक का ब्याज कैसे पे करूंगा, वो तकलीफ थी। पहले तीन दिन, चार दिन सांस नहीं आ रही थी कि भैया आप तो क्या करेंगे, घर भी अपना मने, my, my home was also given as collateral, मेरा तो घर भी बैंक के पास में कोलैटरल था। तो पहले तीन चार दिन स्ट्रेस। दूसरा, उसके बाद में एक चीज़ समझ में आ गई जीवन में कि अब यहाँ से यू नो फिक्स कर लो रूटीन, धंधे पे फोकस करो। और अगर दिन भर ये देखेंगे कितने लोगों को कोविड हो रहा है, कहाँ पर क्या कमी चल रही है, वो और दिमाग में जाएगा। तो उस समय मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझ में आई sir, work balance is your life, that is work life balance. मैं सुबह से लेकर शाम तक एक भी बार न्यूज़ नहीं देखता था। I had nothing to do, I used to just pray to God कि यार सबका अच्छा हो, सब हेल्दी हो, इंडिया को ये, इंडिया जितनी बेटर इसको निकाल सके निकाल ले। अ, मैं मेरी टीम को भी बोलता था, टीम टोल्ड मी अरे आप क्या बोल रहे हो यार, वर्क फ्रॉम होम करो, अभी हम बहुत स्ट्रेस में हैं। मैंने कहा तुम उन डॉक्टर्स की सोचो जो कोविड में बाहर जा रहे हैं, तुमसे ज़्यादा स्ट्रेस उनको है, लेकिन वो भी तो जा रहे हैं ना, तो तुम क्या घर में बैठ के स्ट्रेस ले रहे हो, काम करो और तुम्हारा काम में मन भी डाइवर्ट होगा।
तुम ये सब देखोगे तो और डिप्रेशन में जाओगे। तो होना है तो होगा, बट तुम दिन भर सोच सोच के अपने आप को पहले बीमार कर लोगे। मैंने अपने आप को वही किया चार दिन। तो ऑपरेशनली वो जो तीन महीने, राइट, मैंने सुबह दस बजे शार्प में अपने रूम में घुसता था, मतलब मेरी सिस्टर का रूम था, उसमें एक स्टडी टेबल थी, उस पर बैठता था और रात को सात आठ बजे बाहर निकलता था। पूरा दिन स्ट्रैटेजी, क्या करना है, पुराने काम क्या ख़त्म करना है, नया काम क्या करना है, वो बाकी का पैसा भी माल, पूरी पूरे ग्रुप्स में हमारे अपैरल के ग्रुप होते हैं, उसमें सब लोग मैंने ले ऑफ की बात कर रहे हैं, मैं अकेला <laughs> मैसेज कर रहा हूँ मुझे डेनिम की कैपेसिटी चाहिए। <laughs> तो उस समय मैं अकेला था और इतनी फैक्ट्रीज आ जाती थी, ये अकेला आदमी माल बना रहा है, बहुत लोगों ने बोला मरेगा। मैंने बोला यार हंड्रेड परसेंट यही टाइम है, जब मंदी हो तब धंधे पे सबसे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, उसको ग्रो करना चाहिए। तेज़ी में तो सभी ग्रो कर रहे हैं, तब तो आप डिफ़ॉल्ट से ग्रो हो जाओगे, राइट।
हम्म
तो आई थिंक ऑपरेशनली जो अपने बात कर रहे थे वो ये है कि ऑपरेशनली बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है। वो तीन महीने की थिंकिंग मुझे अगले चार साल तक काम आई। अब मैं वापस you know I am again going back to that zone where I want to strategize now for next three four years and say के बट ऑपरेशनली बाहर नहीं आ पाते हैं कभी कभी, क्योंकि नई कंपनी है ना, मैंने अभी अभी इतना ग्रोथ हुआ है, नए सब लोग भी नए हैं, प्रोसेसेस भी नए बन रहे हैं, राइट, इन सेंस के वो लोग भी समझ रहे हैं प्रोसेस को।
हम्म गॉट it.
तो जितनी जल्दी एक फाउंडर ऑपरेशनल उससे बाहर आएगा उतनी उसकी कंपनी ज़्यादा ग्रो करेगी। तो उसके लिए ऑपरेशनली इफेक्टिव लोगों को कंपनी में डालना चाहिए।
काश ये नॉलेज मुझे मिली होती एट एज ट्वेंटी टू
<laughs>
जो शायद ऑडियंस को मिल रही है।
आज मतलब I hope that audience is actually, I mean people who look at your show and they are very passionate about your show is able to get something good out of this. They are able to learn that you know पैसा नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, टीम नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, चालू कर लो with the right intention and you will definitely get there. You are an example of that, uh, you know, for sure yourself. So yeah.
Execution is important, ये मेरी लाइफ की सबसे बड़ी लर्निंग है।
Yeah.
आइडियाज़ बहुतों के पास होते हैं, पर एग्जीक्यूशन पर फोकस करो एंड हो सके तो एग्जीक्यूशन से पहले प्रिपेयर कर लो podcast देख कर।
हाँ, हंड्रेड परसेंट।
<laughs> तो थैंक यू अनंत भाई, मज़ा आ गया।
<laughs> तो वो तो होना ही चाहिए।
आज पता चला कि इतने सारे सेलिब्रिटी ब्रांड्स फेल क्यों होते हैं और ये भी पता चला कि आपको उसी डोमेन में इतनी ज़्यादा सफलता क्यों मिली है। Here's wishing you even more and here's hoping that you become India's answer to Amancio Ortega.
No, I I'll answer the question, but uh, before I end the podcast, एक अभी बहुत न्यूज़ में वायरल हुआ था कि चार हज़ार रुपये का जो लग्जरी बैग है जिसकी कॉस्ट चार हज़ार सात सौ रुपये, वो कुछ साढ़े चार पाँच लाख में बिक रहा था।
<laughs>
तो अभी आप आपका
ये।
शर्ट का भाव निकाल लेना।
<laughs>
<laughs> तो अभी आपको लग्जरी का पता चल जाएगा थोड़ा।
छः सौ सात सौ। छः सौ सात सौ की है।
<laughs> अब आप निकाल सकते हो ना, ये तो ये तो पब्लिक डोमेन में इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी कि चार हज़ार सात सौ रुपये की कॉस्टिंग का बैग कैसे पाँच लाख में बिक रहा है।
<laughs>
So I think you can take that out and understand the cost of your garment as well.
यही होती है गेम।
<laughs>
एनीवे, थैंक यू अनंत भाई, मजा आ गया आपके साथ।
Thank you so much sir, pleasure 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 talking to you.
Okay, see you soon.
Thanks. Sure.
तो दोस्तों ये था आज का podcast. जितने ज़्यादा प्रिय मुझे स्पिरिचुअल podcast लगते हैं, उतने ही ज़्यादा प्रिय, उतने ही ज़्यादा प्यारे मुझे बिजनेस वाले podcast लगते हैं। मैं हमेशा ना इन डेप्थ कॉन्वर्सेशन करने से थोड़ा सा डर जाता हूँ क्योंकि I don't know how far people want us to explore details. तो मुझे फीडबैक दीजिए इस एपिसोड को लेकर, बताइए ये वाली बिजनेस कॉन्वर्सेशन आपको कैसे ही लगी। मैं ये जानता हूँ कि इस एपिसोड में हीरे भरे हुए हैं, तो अपने अस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर फ्रेंड्स के साथ ये वाला एपिसोड शेयर कीजिए। अनंत भाई को Follow कीजिए, उनके Social Media हैंडल्स हम लिंक कर देंगे नीचे। उनकी कंपनी दी इंडियन गराज को, को मैं खुद बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता हूँ क्योंकि ऐसे grind oriented, hustle oriented success stories आपको भारत में इतने ज़्यादा नहीं दिखाई देते अपैरल स्पेस में। हमारा इंडियन अपैरल स्पेस अब फूट के ग्रो करेगा आपकी बदौलत, अगर आपने सारे नॉलेज का फायदा उठाकर एग्जीक्यूट किया तो। All the best. I hope you enjoyed today's special with Anant Tanted. Bye.